और लाइव हो गया? अच्छा अच्छा, सब एक ही है ना, ये सही ना, ठीक है बच्चों। फटाफट का डिस्कशन शुरू करते हैं हम लोग, बिना टाइम वेस्ट किए सिंह सर के मिशन के साथ आगे बढ़ते हैं। अब पढ़ने का अधिकार सबको, डॉक्टर बनने का अधिकार भी सभी को। देखिए आपके सामने क्वेश्चन दे रखा है, A instantaneous angular position of the point on a rotating wheel is given by equation. आपको एंगुलर पोजीशन दे रखी है, एंगुलर पोजीशन दे रखी है four T cube, angular position दे रखी है four T cube minus six T square. पूछ रहा है the torque on the wheel will become zero. कह रहा है किस टाइम पर टॉर्क जीरो होगा। तो आपको समझना पड़ेगा कि टॉर्क का फॉर्मूला क्या होता है। टॉर्क का फॉर्मूला होता है आई इंटू अल्फा। अब यदि टॉर्क जीरो है तो moment of inertia into alpha होता है, तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया तो जीरो हो नहीं सकती। मोमेंट ऑफ इनर्शिया जीरो हुई तो मतलब रोटेटिंग ऑब्जेक्ट ही नहीं है। इसका मतलब टॉर्क जीरो होने के लिए एंगुलर एक्सेलरेशन की वैल्यू जीरो होनी चाहिए। तो जिस टाइम पर एंगुलर एक्सेलरेशन जीरो होगा, समझो पूछ रहा है किस टाइम पर टॉर्क जीरो है, तो टॉर्क का फॉर्मूला आई गुणे अल्फा होता है। इसका मतलब आई गुणे अल्फा जीरो होना चाहिए। आई तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होती है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया जीरो होगी नहीं, इसका मतलब कौन जीरो होना चाहिए, अल्फा। एंगुलर एक्सेलरेशन यदि जीरो हो जाए तो उस टाइम पर, गुड इवनिंग सभी को, उस टाइम पर टॉर्क जीरो होगा। ये बात सबको समझ में आई कि टॉर्क जब जीरो होगा उस समय अल्फा जीरो होना चाहिए। तो हम पता कर लें किस टाइम पर अल्फा जीरो होगा। जिस टाइम पर अल्फा जीरो होगा उसी समय टॉर्क जीरो होगा। एंगुलर डिस्प्लेसमेंट को टाइम से डिफरेंशिएट करें तो एंगुलर वेलोसिटी बनेगी, एंगुलर वेलोसिटी को फिर टाइम से डिफरेंशिएट करें तो अल्फा बन जाएगा। तो एक बार टाइम से डिफरेंशिएट कर दो d theta by d t, तो ये हो जाएगा ट्वेल्व टी स्क्वायर, ये हो जाएगा ट्वेल्व टी, ठीक, थ्री फोर जा ट्वेल्व टी स्क्वायर। अब एंगुलर वेलोसिटी को फिर डिफरेंशिएट कर दो तो d omega by d t, ये हो जाएगा ट्वेंटी फोर टी, ये हो जाएगा ट्वेल्व। और change in angular velocity upon time हो जाता है एंगुलर एक्सेलरेशन, twenty four T minus twelve. अब जिस टाइम पर एंगुलर एक्सेलरेशन जीरो होगा उसी टाइम पर टॉर्क जीरो होगा, तो इसको जीरो के बराबर रख दो, तो ट्वेंटी फोर टी माइनस ट्वेल्व, तो ट्वेल्व बराबर ट्वेंटी फोर टी हो जाएगा, टी बराबर ट्वेल्व बाई ट्वेंटी फोर, तो टी आ जाएगा पॉइंट फाइव सेकेंड, ठीक है। तो ये सेकेंड ऑप्शन हो गया। ये बात सबको समझ में आ गई। पूछा था किस टाइम पर टॉर्क जीरो होगा, तो जिस टाइम पर टॉर्क जीरो होगा उस टाइम पर अल्फा जीरो होना चाहिए। तो हमने यही पता कर लिया किस टाइम पर अल्फा जीरो होगा। डिस्प्लेसमेंट को टाइम से डिफरेंशिएट किया एंगुलर वेलोसिटी बनी, एंगुलर वेलोसिटी को फिर टाइम से डिफरेंशिएट किया एंगुलर एक्सेलरेशन बना, मतलब कि अल्फा बना और इसको जीरो के बराबर रख दिया और वहां से टाइम निकाल लिया। सेकंड क्वेश्चन देखिए, RMS value of electric field of the light coming from the sun, E R M S आपको दे रखा है, ई आर एम एस दे रखा है 1000 न्यूटन प्रति कूलाम। तो यहाँ से हम ई नॉट निकाल सकते हैं, E naught upon root two जो होता है वो ई आर एम एस होता है। तो यहाँ से ई नॉट की वैल्यू हो जाएगी 1000 रूट टू न्यूटन प्रति कूलाम। ये हमने ई नॉट निकाल लिया, क्यों निकाल लिया अभी आगे बता रहे। The average total energy density of electromagnetic wave, average U average total energy density जो होती है वो half epsilon naught E naught square होती है। ठीक है, average total energy density half epsilon naught E naught square होती है। तो बस इसमें रख दो एप्सिलॉन नॉट की जगह eight point eight five ten की पावर माइनस ट्वेल्व और ई नॉट में रख दो वन थाउजेंड टेन की पावर थ्री रूट टू का होल स्क्वायर, तो हो जाएगा हाफ eight point eight five ten की पावर माइनस ट्वेल्व और ये हो जाएगा टेन की पावर सिक्स इंटू टू, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, तो ये हो जाएगा eight point eight five ten की पावर माइनस सिक्स आ जाएगा। ठीक है, तो तुम्हारा थर्ड ऑप्शन आ जाएगा, सही है। ई आर एम एस वैल्यू दे रखी थी तो E naught upon root two बराबर ई आर एम एस होता है, यहाँ से ई नॉट की वैल्यू निकाल लिया। और average total average energy density का formula half epsilon naught E naught square होता है, बस उस फॉर्मूले में हमने इस वैल्यू को पुट कर दिया। ठीक है, ये बात क्लियर हुई सबको, कोई दिक्कत तो नहीं? चलो नेक्स्ट देखते हैं। ये क्वेश्चन देखिए, Zener diode have a breakdown voltage of 15 volt. देखो इसको कैसे सॉल्व करते हैं। देखिए इसमें क्या होता है, ये होती है इनपुट वोल्टेज, ये होती है, अ, इनपुट रेजिस्टेंस, ये होता है वी जेड और ये होता है आउटपुट रेजिस्टेंस। ठीक, सीखो सीखो सीखो। अब हमसे जीनर डायोड की करंट पूछी है आई जेड, यहां पर आई इनपुट होता है और ये आई आउटपुट होता है। तो ये जितने भी जीनर डायोड वाले सवाल हैं बेटा वो तीन तरह की इक्वेशन पे सॉल्व होते हैं। पहली इक्वेशन हम बनाते हैं इनपुट करंट की, तो आई इनपुट होता है voltage input minus, uh, Zener diode का वोल्टेज अपॉन आर इनपुट। पहली इक्वेशन तो यहां से बनती है, मतलब V input minus Zener diode का voltage V Z upon R input, यहां से आई इन निकल आएगा। दूसरा, आप आई आउट कैसे निकालोगे, तो हम कहते हैं जीनर डायोड का वोल्टेज एक्सटर्नल वोल्टेज के बराबर होगा। तो दूसरी इक्वेशन होती है V Z equal to I out into R out. ठीक, दूसरी इक्वेशन ये वाली होती है। रुक जाओ, पिछले को वाला सभी टेस्ट में अटेम्प्ट करना है। ठीक है, अच्छा देखो क्वेश्चन देखो बेटा, फिर से हम समझा दें एक बार।
ध्यान दीजिए, आपको जब भी जीनर डायोड का सवाल आए तो आपको इस बात को समझना है कि यहाँ पर तीन इक्वेशन बना के सॉल्व करते हैं। पहले तो आप टर्मिनोलॉजी सबकी पहचान लो। इसको बोलते हैं इनपुट वोल्टेज, इसको बोलेंगे इनपुट रेजिस्टेंस। यहाँ पे करंट इनपुट आएगी, ये करंट थ्रू जीनर डायोड हो जाएगी, यहाँ पर करंट आउटपुट आएगी और इसे आउटपुट रेजिस्टेंस बोलते हैं। ठीक है, इसे बोलते हैं जीनर डायोड का वोल्टेज वी जेड। सबकी टर्मिनोलॉजी पता लग गई और हमें ये जीनर डायोड का में कितनी करंट जा रही है वो पता करना है, current through the Zener diode. तो देखो तीन इक्वेशन इस पे बनाई जाती है, उन्हीं तीनों इक्वेशन से आंसर निकल आता है। सबसे पहले हम इनपुट करंट निकालेंगे। सीखो बेटा, देखो सही, देखो सबसे पहले हम इनपुट करंट निकालेंगे। इनपुट करंट का फॉर्मूला होता है input voltage minus Zener voltage upon input resistance. यहां से आप इनपुट करंट निकाल सकते हैं। फिर हम कहते हैं आउटपुट करंट कैसे निकालेंगे, तो हम कहेंगे जीनर डायोड का जो वोल्टेज होता है वो आउटपुट वोल्टेज के बराबर होता है, तभी जीनर डायोड काम करता है। तो V Z is equal to I output into R output, यहां से आप आई आउटपुट निकाल लेंगे। फिर कहते हैं जो इनपुट करंट आती है वही जीनर डायोड और आउटपुट करंट में जाती है, तो हम लिखते हैं I input is equal to current through Zener diode plus current through I output. ये आपका तीन इक्वेशन बनती है। तो सबसे पहले हम इनपुट करंट यहां से निकाल सकते हैं, V input minus V Z. तो आप समझ गए तीन इक्वेशन हमें बना के सॉल्व करनी होती है। एक इनपुट करंट अलग निकालते हैं, आउटपुट करंट अलग निकालते हैं, फिर किरचॉफ लॉ लगाते हैं। तो सबसे पहले हम निकालेंगे इनपुट करंट कि भैया इनपुट करंट कितनी आ रही है। तो सबसे पहले इनपुट करंट निकालो। इनपुट करंट हो जाएगा voltage input minus Zener diode का वोल्टेज अपॉन रेजिस्टेंस इनपुट। तो पहले हम इनपुट करंट निकाल लेते हैं। तो जीनर इनपुट वोल्टेज 20, जीनर डायोड का वोल्टेज 15 और रेजिस्टेंस 250। तो यहां से इनपुट करंट निकाल सकते हो पांच बटे दो सौ पचास। चाहो तो इसे पांच हो गया, इसको आप जो है चाहो तो इसको सॉल्व कर लो, टू से मल्टीप्लाई कर लो, ठीक। तो यहां आपका सॉल्व होकर जाएगा आई इनपुट पचास इंटू टेन की पावर, इसको आप कर लीजिए पांच हजार, पांच हजार कर लीजिए, यहां टेन की पावर माइनस थ्री कर लो और ये ढाई सौ हो जाएगा। ढाई सौ से ये दो बार चला जाएगा, पांच सौ हो जाएगा, ठीक है, और 10 की पावर माइनस थ्री हटा दो तो ये 20 मिली एम्पियर आ जाएगा। तो इनपुट करंट 20 मिली एम्पियर हो गई। एक क्वेश्चन तो ये लगेगी। दूसरी क्वेश्चन ये कहते हैं कि जीनर डायोड का वोल्टेज एक्सटर्नल वोल्टेज के बराबर होता है, तो एक बार इसको लगा लो, V Z is equal to I out into R out. तो जीनर डायोड का वोल्टेज 15 वोल्ट रख दो, आई आउट तुमको निकालना है, आर आउट 1 किलो ओम है तो 10 की पावर 3 ओम, इसको नीचे ले आओ तो 15 बटे 10 की पावर 3, तो यहाँ से हो जाएगा पंद्रह, 10 की पावर 3 ऊपर जाएगा मिली एम्पियर हो जाएगा, तो 15 मिली एम्पियर ये आ जाएगा आई आउट। ठीक, अब आपके पास आई इनपुट है, आई आउटपुट है, मतलब कितनी करंट आई और कितनी करंट गई, तो बीच में जीनर डायोड में कितनी गई वो निकाल सकते हैं। तो हम जानते हैं आई इनपुट बराबर I Z plus I output होता है, तो 20 मिली एम्पियर आई, 15 मिली एम्पियर बाहर गई, बचा हुआ जीनर डायोड में जाएगी, तो जीनर डायोड में 5 मिली एम्पियर जाएगी। फर्स्ट ऑप्शन होगा। ये क्लियर है सबको? Sir one by four epsilon naught E square होता है सेकंड क्वेश्चन में, फिर हम कैसे पता करें वन बाई टू होगा या वन बाई फोर? बहुत अच्छा सवाल पूछा बेटा। देखो एक होता है एनर्जी डेंसिटी, जब हम एनर्जी डेंसिटी की बात करेंगे तब half epsilon naught B square हो गया, उसकी पीक वैल्यू की बात करेंगे तो B naught by root two करेंगे तो वो वन बाई फोर आ जाता था, अच्छी बात है। लेकिन यहाँ पर total average, total energy density की बात करी थी, जब टोटल की बात करोगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड वाली एनर्जी और मैग्नेटिक फील्ड वाली एनर्जी दोनों जुड़ जाएगी, तो one by four, one by four, one by two हो गया। ठीक है, क्लियर मिस्टर बी पॉजिटिव? ये बात समझ में आई कि जब टोटल एनर्जी डेंसिटी की बात करेंगे तो मैग्नेटिक फील्ड वाली एनर्जी और इलेक्ट्रिक फील्ड वाली एनर्जी दोनों जुड़ गई, तो one by four, one by four जुड़ के वन बाई टू हो गया। ये फिर से देख लो, यहां पर जो इनपुट करंट, देखो यहां तीन स्टेप पे करना है। पहले यहां की इनपुट करंट निकालोगे, कैसे निकालोगे? Voltage input minus Zener diode का वोल्टेज अपॉन इनपुट रेजिस्टेंस, यहां से इनपुट करंट निकल आएगी। फिर जीनर डायोड का वोल्टेज बराबर आउटपुट वोल्टेज कर लोगे तो वहां से आई जो है आउटपुट करंट निकल आएगी। फिर I input equal to I Z plus I output से हम आउटपुट करंट निकाल सकते हैं। चलो ध्यान दो, a charge particle enters in a uniform magnetic field, ध्यान दीजिए, a charge particle enter in uniform magnetic field with velocity vector v at an angle 30 degree with the magnetic field. लो भैया थीटा की वैल्यू 30 डिग्री हो गई। The pitch of the helical path followed by the particle P, the radius of the helical. भैया हेलिक्स की रेडियस का फॉर्मूला सब लोग जानते हैं, M V sine theta upon Q B. Helical path की रेडियस का formula M V sine theta upon Q B होता है। तो यहां हो जाएगा एम वी साइन थीटा मतलब साइन 30 हो जाएगा हाफ, तो यहाँ से रेडियस का फॉर्मूला हो जाएगा M V upon two Q B, M V upon two Q B, third option हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, number of density of free electron in copper conductor is, number of density दे रखा है 8.5 इंटू टेन की पावर माई, टेन की पावर 28 पर metre cube. How does long electron takes to drift from one end to, कितना टाइम पूछा है, वायर ऑफ 3 मीटर लॉन्ग, लंबाई हो गई 3 metre long, to in order other end, the area of the cross section of the wire is, area of the cross section of wire is 2 into 10 की power minus 6 metre square, is carrying a current of 3 ampere. कह रहा है एक करंट को, एक तार है बेटा, उस तार में करंट को एक तीन ल-, तीन मीटर लंबाई का तार है, उसको इलेक्ट्रॉन को एक किनारे से दूसरे किनारे तक पहुँचने में कितना टाइम लगेगा। तो टाइम का फॉर्मूला डिस्टेंस अपॉन स्पीड, तो एल अपॉन वी हो जाएगा, और वी का मतलब ड्रिफ्ट वेलोसिटी, ड्रिफ्ट वेलोसिटी हम I अपॉन एन ई ए लिख देंगे, एन ई ए ऊपर आ जाएगा तो ये हो जाएगा N E A L upon I. बस हमें इसमें सारी वैल्यूज रखनी है। क्या ये क्लियर हुआ सबको? ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं? ये सबको समझ में आई बात? नंबर ऑफ, अ, आपको इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी रखी थी, लंबाई 3 मीटर दे रखा था, अ, एरिया 2 इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स, करंट कह रहा है एक इलेक्ट्रॉन एक किनारे से दूसरे किनारे तक जाने में कितना टाइम लेगा। तो भैया इलेक्ट्रॉन अपनी ड्रिफ्ट स्पीड से तो चलेगा, तो टाइम हो जाएगा डिस्टेंस अपॉन स्पीड, तार की लंबाई एल, ड्रिफ्ट स्पीड होती है करंट के टर्म में I upon N E A, N E A ऊपर आ जाएगा तो N E A L upon I हो जाएगा। इसमें आप वैल्यू रख देंगे, आपको जो है वैल्यू निकल आएगी। ये आपकी 2.7 इंटू टेन की पावर 4 सेकेंड आ जाती है शायद, यही आई है। क्लियर सबको? सर एवरेज वन बाई फोर होता है, एवरेज नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है, ड्रिफ्ट वेलोसिटी का डायरेक्ट फॉर्मूला लगा दिया ना, क्या दिक्कत है। एवरेज वन बाई फोर होता है भैया तो वो एक का होगा ना, एक एनर्जी का, या तो, अ, इलेक्ट्रिक फील्ड की एनर्जी का या मैग्नेटिक फील्ड का एनर्जी। यहाँ लिखा है एवरेज टोटल एनर्जी, तो इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड दोनों जोड़ गई, दो जोड़ दी गई ना। पंकज इतनी देर से पीछे पड़े हो, एवरेज एनर्जी डेंसिटी वन बाई फोर होगा तब होगा जब केवल एनर्जी डेंसिटी या तो इलेक्ट्रिक फील्ड की बोले या मैग्नेटिक फील्ड की बोले। वहाँ बोला है टोटल एवरेज एनर्जी डेंसिटी, तो इलेक्ट्रिक फील्ड की एनर्जी और मैग्नेटिक फील्ड की एनर्जी दोनों जोड़ दी गई, तो one by four, one by four, one by two हो गया। क्या ये बात समझ में आई पंकज? बताओ।
मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड की energy density average one by four epsilon naught E naught square हो गई, अच्छी बात है। लेकिन टोटल वर्ड जब आएगा तो इसका मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड की एनर्जी और मैग्नेटिक फील्ड की एनर्जी दोनों जोड़ी गई होगी, और इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड की एनर्जी दोनों बराबर होती है तो दोनों का one by four, one by four जोड़ के वन बाई टू हो गया। ये वाला आंसर बताइए क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का फर्स्ट सबका ही आया है? फिफ्थ का फर्स्ट बताइए, आगे बढ़े फिर फटाफट। ठीक, वेरी गुड। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चन देखो, 8 point charges having magnitude Q are fixed at vertices of cube, the electric flux through the square surface A B C D of the cube. देखो च-, बच्चा चक्कर क्या है इसमें, क्या है, हर जगह पे चार्ज रखा है, यहां पर भी चार्ज रखा है, यहां पर भी चार्ज रखा है, यहां भी चार्ज रखा है, यहां पे भी चार्ज रखा है, यहां पर भी चार्ज रखा है, यहां पे भी चार्ज रखा है, यहां पे भी चार्ज रखा है। ठीक, पूछ रहा है electric flux through this surface, इस सरफेस के थ्रू कितना इलेक्ट्रिक फ्लक्स होगा। तो पहले तो बात समझो, यदि किसी क्यूब के केवल एक कॉर्नर पे चार्ज रखा होता, किसी क्यूब के केवल एक कॉर्नर पे चार्ज रखा होता तो एक, अ, मतलब electric flux due to one charge, यदि केवल एक, एक चार्ज रखा होता और उसके कारण किसी एक सरफेस पर इलेक्ट्रिक फ्लक्स पूछा जाता तो हम रिजल्ट जानते हैं ये क्यू अपॉन चौबीस एप्सिलॉन नॉट होता है। सही है। Electric flux due to one charge at one surface, किसी वन सरफेस के लिए इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्यू अपॉन 24 एप्सिलॉन नॉट होता है। किसी एक चार्ज के कारण क्यूब के एक सरफेस पे इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्यू अपॉन चौबीस एप्सिलॉन नॉट होता है। ठीक है, अब लेकिन अब ये कह रहा है कि 8 चार्जेस रखे हुए हैं, तो इन आठों चार्जेस के कारण इस सरफेस पर इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्या होगा। तो तुमको समझना पड़ेगा, ये जो ये शुरुआत वाले जो चार चार्ज हैं ये तो इसी सरफेस पर हैं, तो इन चारों के कारण तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स बनेगा ही नहीं। ठीक है, तो हम जो भी, जितना भी इलेक्ट्रिक फ्लक्स कंसीडर करेंगे वो बचे हुए चार के कारण करेंगे। फिर से मेरी बात को समझो, केवल एक, एक चार्ज कॉर्नर पे रखा होता तो उसके कारण, अ, क्यूब के एक सरफेस पे इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्यू अपॉन 24 एप्सिलॉन नॉट होता है, फिक्स रिजल्ट है। ठीक है, किसी भी क्यूब के एक कॉर्नर पे केवल एक चार्ज रखा हो उसके कारण किसी एक सरफेस पे इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्यू बटे चौबीस एप्सिलॉन नॉट होता है। टोटल 8 चार्जेस रखे हैं और 8 चार्जेस में इस सरफेस के लिए इलेक्ट्रिक फ्लक्स पूछा है, तो हमारे 8 चार्जेस में ये 4 चार्ज काम नहीं करेंगे क्योंकि वो इसी सरफेस पर ही हैं। ठीक है, केवल ये 4 चार्जेस काम करेंगे जिसके कारण हम यहाँ पे टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स डिस्कस कर सकते हैं। तो कहने को हम टोटल 8 के लिए डिस्कस कर रहे हैं, लेकिन इसमें 4 हमारे काम नहीं करेंगे, केवल ये 4 काम करेंगे। तो एक, एक चार्ज के कारण एक सरफेस पे इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्यू बटे चौबीस होता है, तो 4 के लिए क्या करेंगे, 4 से गुणा कर देंगे, तो ये हो जाएगा क्यू बटे चौबीस गुणे चार।
तो ये सॉल्व होके क्यू बटे सिक्स एप्सिलॉन नॉट आ जाएगा। क्या ये बात समझ में आई सबको? क्या ये बात सबको समझ में आई? क्या ये बात सबको समझ में आई? क्यू बटे सिक्स एप्सिलॉन नॉट कैसे आया? वेरी गुड। चलो नेक्स्ट देखो। A diagram below shows the horizontal force on a 10 kg mass. The forces are constant in time. If the mass start from rest, how far it is travel in the horizontal direction after 2 second. तो भैया पहले तो नेट फोर्स पता कर लो। नेट फोर्स की बात करो तो 200 माइनस 170 हो जाएगा, तो यहां से नेट फोर्स आ जाएगा तुम्हारा 30 न्यूटन। ठीक है, मास दे है 10 केजी दे रखा है, तो यहां से एक्सेलरेशन निकाल लो तो 30 बटे 10 आ जाएगा, 3 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर का तो एक्सेलरेशन हो गया। ठीक, अब कह रहा how far it travel in the horizontal direction after 2 second. अरे भैया 10 केजी की बॉडी है, 200 न्यूटन आगे लगा रहे हो, 170 न्यूटन पीछे लगा रहे हो, तो नेट फोर्स तुम्हारा 30 न्यूटन हो गया, मास 10 है, एक्सेलरेशन 3 हो गया, कितनी दूर चलेगा? UT plus half A T square, U की वैल्यू 0, एक्सेलरेशन की वैल्यू 3, टाइम की वैल्यू 2 का स्क्वायर, 3 इंटू 2 कितना हो जाएगा? 6 मीटर। ये क्लियर हो गया सबको? एज लेंथ पर रखा हो तो क्या होगा सर? बेटा एज पर रखा होगा तो क्यू बाई ट्वेंटी फोर नहीं होता, फिर Q by four, Q by twenty four तो आपका होगा नहीं, तब आपके केवल 4 काम करेंगे। ठीक है, तब आपका ये आपका हो जाता है क्यू बाई सोलह। ये देखो ये हो गया, यहां पे रखा होगा तो पूरी बॉडी के लिए, पूरी बॉडी के लिए 4 पार्ट बन जाएंगे, तो वन बाई फोर एक के लिए होगा और उसमें भी 2 पार्ट काम नहीं करेंगे, वन बाई सोलह बन जाएगा। ठीक, एक, एक चार्ज के कारण। चलो आगे देखते हैं। Spherical body of radius 1 into ten की पावर माइनस फोर, ठीक है, डेंसिटी 10 की पावर 4 केजी पर मीटर, 10 की पावर 4 केजी पर metre cube, falls freely under gravity through distance h, enter tank of water, density of water ले लो 10 की पावर 3 केजी पर मीटर क्यूब, वाटर की डेंसिटी 10 की पावर 3 केजी पर मीटर क्यूब होती है। Enter the water, the velocity of the ball, ball does not change, value of h where viscosity coefficient is 9.8 into 10 की पावर माइनस सिक्स। देखो बच्चा, एक बॉल है वो यहाँ से फ्री फॉल करती है। जब एच हाइट गिरती है तो वो लिक्विड के अंदर गिर जा रही है, वाटर के अंदर गिरती है, और वाटर के अंदर गिरने पर उसकी स्पीड नहीं बदलती, इसका मतलब ये टर्मिनल वेलोसिटी से गिरी। तो एच हाइट गिरने के बाद उसकी जो वेलोसिटी होगी वो under root two G H हो जाएगी। भाई कोई चीज फ्री फॉल गिरे, एच हाइट गिरने के बाद यदि लिक्विड में गिर रही है तो एच हाइट गिरने पर उसकी स्पीड क्या होगी, under root two G H. किसी भी बॉडी को यदि फ्री फॉल कराया जाए तो एच हाइट गिरने के बाद उसकी speed under root two G H होती है। अब लिक्विड के अंदर जब गिर रही है तो इसकी स्पीड नहीं बदल रही, इसका मतलब यही टर्मिनल वेलोसिटी हो गई। अब यदि ये टर्मिनल वेलोसिटी है तो टर्मिनल वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है two by nine R square rho minus sigma upon eta into g. इस अब ये कह रहे हैं ये जो टर्मिनल वेलोसिटी है वो जो बॉल में एच हाइट गिरने के बाद आई वही तो है। तो यहाँ वी की जगह क्या लिख देंगे, under root two G H, यहाँ हो जाएगा two by nine R square rho minus sigma g upon eta. अब ये सारी वैल्यूज यदि इसके अंदर रख दोगे तो तुम्हारा 20.4 मीटर के आसपास आ जाएगा। ठीक है, ठीक, चलो नेक्स्ट देखो, फिर से समझो ये, अ, मोशन वन डी का basic concept है। किसी बॉल को फ्री फॉल कराओगे तो एच हाइट गिरने के बाद उसकी speed under root two G H होती है। ए बॉडी ऑफ मास, समझो, ए बॉडी ऑफ मास 2.8 केजी, देखो बेटा, a body of mass 2.8 KG initially start from rest. तो भैया देखो मास जो है वो 2.8 केजी दे रखा है। Initially start from rest under the action of the force 4 minus x square, 4 minus x square, where x is in meter and initially x is equal to 0, maximum kinetic energy of the block is. देखो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी तब आएगी इसमें जब इसका एक्सेलरेशन जीरो हो जाएगा। जब इसका एक्सेलरेशन जीरो हो जाएगा तब इसमें मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी आएगी। इस बात को समझिए, आपको यह पता करना होगा कि इसकी मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी क्या है। तो इसमें मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी तब आएगी जब इसका एक्सेलरेशन जीरो हो जाएगा, क्योंकि उस समय उसकी वेलोसिटी मैक्सिमम होगी, नहीं समझो। तो हमें पता करना पड़ेगा, देखो किसी चीज में एक्सेलरेशन होता है तो उसकी वेलोसिटी बढ़ती है, और जब वेलोसिटी बढ़ते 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 जो है मैक्सिमम पहुँच जाती है तो उसके बाद एक्सेलरेशन जीरो हो जाता है, फिर उसके बाद वेलोसिटी नहीं बढ़ती। तो हमें पहले पता करना पड़ेगा किस पॉइंट पर इसका एक्सेलरेशन जीरो है। तो फोर्स को तो एक्सेलरेशन जहां जीरो होगा उसका फोर्स भी जीरो होगा, तो हम फोर्स जीरो करने वाला पॉइंट निकाल लें, तो ये हो जाएगा four minus x square equal to zero, ये हो जाएगा four equal to x square, तो एक्स इक्वल टू लगभग लगभग टू आ जाएगा। तो इसका मतलब जब टू के पॉइंट पे पहुंचेगा तब इसकी जो है एक्सेलरेशन जीरो होगा या फोर्स जीरो होगा, उस समय वेलोसिटी मैक्सिमम होगी। तो हम तो जीरो से टू का वर्क डन निकाल लें, जीरो से टू का वर्क डन निकाल लें तो हमें चेंज इन काइनेटिक एनर्जी निकल आएगी। ठीक है, शुरुआती काइनेटिक एनर्जी जीरो हो जाएगी और बाद वाली काइनेटिक एनर्जी हमारा क्या हो जाएगा, वर्क डन हो जाएगा, मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी। ठीक, तो हम क्या करेंगे, चेंज इन काइनेटिक एनर्जी निकालेंगे और ये work done by variable force हो जाएगा एफ डी एक्स, और रेंज कहां से कहां तक ले लेंगे, जीरो से लेकर टू तक। ठीक, तो ये हो जाएगा फाइनल माइनस इनिशियल, चूंकि स्टार्टिंग फ्रॉम रेस्ट है तो इनिशियल काइनेटिक एनर्जी जीरो हो जाएगी, फाइनल काइनेटिक एनर्जी ही मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी होगी। तो जीरो से टू ले लेंगे, फोर्स की जगह four minus x square d x ले लेंगे। बस इसको सॉल्व कर लो तुम। फोर का इंटीग्रेशन फोर एक्स हो जाएगा, एक्स का integration x cube by three हो जाएगा, रेंज जीरो से टू ले लेंगे, अपर माइनस लोअर कर दो तो यहां हो जाएगा फोर माइनस टू एट, ये हो जाएगा एट बाई थ्री हो जाएगा, जीरो तो जीरो रहेगा, सही है। तो चौबीस माइनस एट, फोर टू जा एट, चाहो तो एट बाहर निकाल लो, ये one minus one by three हो जाएगा, ये eight into two by three हो जाएगा, सोलह बटे तीन आ जाएगा, थ्री फाइव जा fifteen, five point three three joule आ जाएगा। चलो, amplitude of the particle executing S H M made two third, amplitude को टू थर्ड कर दिया, पहले एम्पलीट्यूड ए था, अब वो टू बाई थ्री ए कर दिया। ठीक है, keeping the time period constant, भैया टाइम पीरियड कांस्टेंट रखोगे तो ओमेगा सेम रहेगा, ओमेगा सेम रख दिया। टोटल एनर्जी क्या होगी, देखो टोटल एनर्जी का फॉर्मूला होता है half m omega square a square. ठीक है, ये टोटल एनर्जी का फॉर्मूला होता है। अब आपने ओमेगा को सेम कर दिया तो ओमेगा तो कांस्टेंट रहेगा, एम्पलीट्यूड को टू बाई थर्ड कर दिया तो नई एनर्जी बनाओ, half m omega square two by third a का होल स्क्वायर, तो ये हो जाएगा four by nine half m omega square a square. तो ये वैल्यू हो गई ई, तो ई डैश बराबर क्या हो जाएगा, फोर बाई नाइन ई। ठीक है, फिर से देखो बेटा, देखो टोटल एनर्जी का formula half m omega square a square होता है। Keeping the, uh, omega time period constant, time period को कांस्टेंट कर दिया मतलब ओमेगा कांस्टेंट हो गया। केवल किसको बदला है, एम्पलीट्यूड, एम्पलीट्यूड को ए से टू बाई थ्री ए कर दिया, तो ए की जगह मैंने टू बाई थ्री ए कर दिया, तो ये टू बाई थ्री ए का होल स्क्वायर करो तो ये four by nine a square हो जाएगा। Half m omega square a square पुरानी वाली एनर्जी है, तो पुरानी वाली एनर्जी का फोर बाई नाइन टाइम्स आ गया, सही है।
चलो नेक्स्ट सवाल देखो। A motorcycle travelling at a speed of 60 metre per second, चलो भाई 60 मीटर पर सेकेंड से चल रहा है, of radius of 600 metre, of radius 600 metre, increasing speed at the rate of 10 metre per second square, तो dv by dt दे रखा है आपको 8 metre per second square. Acceleration of the car पूछा है। तो भैया देखो ये ऐसा सर्कुलर मोशन है जिसमें एक बॉडी 60 मीटर पर सेकेंड से चलना शुरू करती है, रेडियस उसका 600 मीटर है और साथ में इसमें वेलोसिटी में इंक्रीजमेंट जो है dv by dt 8 metre per second का स्क्वायर का है। मतलब यहाँ दो तरह के एक्सेलरेशन होंगे। जब वेलोसिटी सर्कुलर मोशन में बढ़ती है तो दो तरह के एक्सेलरेशन होते हैं, एक टेंजेंशियल एक्सेलरेशन होता है जो कि dv by dt होता है और एक सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन होता है जो कि v स्क्वायर अपॉन r होता है। और हम दोनों का रिजल्टेंट निकालते हैं तो हमें नेट एक्सेलरेशन निकल आता है। तो अच्छी बात है, इंक्रीज इन वेलोसिटी आपको दे रखी है, dv by dt पहले से दे रखा है 8 metre per second square, increasing speed at 8 metre per second square, तो आपके पास टेंजेंशियल एक्सेलरेशन पहले से है, बस आपको सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन पहले से निकाल, निकालना है। सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन होगा v square upon r, v की बात करो तो v कितना है 60, तो 60 गुणे 60 हो जाएगा, r की बात करो तो 600 हो जाएगा, ये और ये कैंसिल, ये और ये कैंसिल, एक 6 कैंसिल, तो ये आपका 6 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर आपका सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन हो जाएगा। अब आपके पास सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन भी है, टेंजेंशियल भी है, तो नेट एक्सेलरेशन आप निकाल सकते हैं under root A C square plus A T square, हो जाएगा 8 का स्क्वायर प्लस 6 का स्क्वायर, 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ठीक है, चलो बेटा वेरी गुड, टेंजेंशियल दिया है, सेंट्रीपिटल निकालना है, देन नेट, अच्छी बात है, बढ़िया। A choke coil connected to AC source of frequency 50 upon pi hertz, आपको फ्रीक्वेंसी दे रखी है 50 upon pi hertz and its resistance of the coil is 1 ohm and inductance is ten, 10 milli henry. अच्छा, यदि आपको फ्रीक्वेंसी दी है तो ओमेगा तो निकाल सकते हैं, तो, आ, तो एक्सएल, एक्सएल भी निकाल सकते हैं, XL equal to omega L, XL हो जाएगा 2 पाई एफ एल, तो यहां से एक्सएल हो जाएगा 2 पाई एफ की जगह 50 बटे पाई कह दो और एल की जगह 10 मिली हेनरी कह दो, तो ये पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा, तो एक्सएल इक्वल टू हो जाएगा, पाई से तो पाई कैंसिल हो जाएगा, समझिए, एक्सएल पहले निकाल लेते हैं, तो एक्सएल हो जाएगा two pi F L, omega L होता है तो टू पाई एफ एल, तो पाई फ्रिक्वेंसी की जगह पचास बटे पाई रख दोगे, एल की जगह टेन मिली हेनरी तो टेन की पावर माइनस थ्री कह दो, पाई से pi cancel, two fifty into two hundred into hundred ten, ten की पावर माइनस थ्री, सॉल्व होके ये भी वन ओम आ जाएगा। अब आपके पास एक्सएल भी हो गया, आर भी हो गया। अब पूछा क्या है देखो, what will be the value of power factor. तो पावर फैक्टर का जो फॉर्मूला होता है वो आर बाई जेड होता है, और यदि एल आर सर्किट है तो इसे XL square plus R square लिखेंगे। क्योंकि एक्सएल और आर दोनों की वैल्यू सेम है तो ये भी आर स्क्वायर हो जाएगा, ये टू आर स्क्वायर हो जाएगा, दोनों ही वन वन ओम है ना, ठीक, ये आर स्क्वायर नहीं आर होगा, sorry, XL square plus R square. अब चूंकि एक्सएल और आर दोनों की वैल्यू सेम है तो इसको भी आर, आर कह दो, और ये आपका R square plus R square हो जाएगा, तो हम इसको टू आर स्क्वायर कह सकते हैं। स्क्वायर रूट ले लो तो आर रूट टू हो जाएगा, वन बाई रूट टू आ जाएगा पावर फैक्टर, ठीक है ना, ठीक है बच्चों समझो, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। एक एल आर देखो, एक चोक कॉइल है, चोक कॉइल का मतलब इंडक्टर और रेजिस्टर। चोक कॉइल की फ्रीक्वेंसी दे रखी थी पचास बटे पाई, तो फ्रीक्वेंसी दी है तो वहां से हम, और इंडक्टेंस दिया है तो एक्सएल तो निकाल सकते हैं टू पाई एफ एल से। एक्सएल मिल गया, आर मिल गया, हमसे पावर फैक्टर पूछा है तो पावर फैक्टर का फॉर्मूला आर बाई जेड होता है। एल आर सर्किट में जेड की value XL square plus R square होगी, तो हमने जब एक्सएल निकाला तो एक्सएल भी वन ओम, आर भी वन ओम, मतलब दोनों ही आर ही आर हो गए, तो यहां हमने टू आर स्क्वायर कर लिया, आर स्क्वायर रूट से कट गया, वन बाई रूट टू आ गया। चलो क्वेश्चन नंबर देखो, two capacitor of capacitance three microfarad and one microfarad. देखो एक कैपेसिटर है तीन माइक्रोफैरेड का और एक है ये वन माइक्रोफैरेड का, ठीक। इसका ब्रेकडाउन वोल्टेज दो किलो वोल्ट है पहले वाले का, दूसरे वाले का ब्रेकडाउन वोल्टेज पांच किलो वोल्ट है, समझिएगा, ठीक है। अब इनको हमने सीरीज में जोड़ दिया, what will be the breakdown voltage of the combination. पूछ रहा है कितने फाइनल वोल्टेज से जोड़ दें कि ये ब्रेक, फाइनल ब्रेकडाउन वोल्टेज क्या होगा। तो देखो समझो हम कैसे समझते हैं, हम ऐसे समझेंगे कि ये तीन माइक्रोफैरेड का है और दो किलो वोल्ट की बात कर रहा है, तो तीन माइक्रोफैरेड को दो से गुणा करो तो ये कितना चार्ज लेगा, छह, छह मिली कुलाम के आसपास लेगा।
थ्री टू या सिक्स करो, Q equal to C into V होता है, सही है। देखो थ्री टू या सिक्स, या ये छह मिली कुलाम चार्ज लेगा, ये फाइव वन या फाइव, फाइव मिली कुलाम चार्ज लेगा। क्योंकि जब सीरीज में होंगे तो सब पे चार्ज एक जैसा होना चाहिए, तो ये ज्यादा से ज्यादा छह मिली कुलाम ले सकता है, ये ज्यादा से ज्यादा पांच मिली कुलाम ले सकता है, ये पांच मिली कुलाम से ज्यादा नहीं ले सकता। तो जब हम इन दोनों को सीरीज में, सीरीज में जोड़ेंगे तो हम कोशिश करेंगे जो कम कैपेसिटी वाला है उतना ही चार्ज इस पर आए। मेरी बात को फिर से समझिए, ये तीन माइक्रोफैरेड का है, इसकी कैप वोल्टेज दो किलो वोल्ट झेलने की क्षमता है, तो सी इंटू वी से गुणा करो तो थ्री टू जा सिक्स, ये छह मिली कुलाम तक चार्ज झेल सकता है। ये Q equal to C into V से करो तो ये पांच मिली कुलाम तक का चार्ज झेल सकता है। तो जो छोटा चार्ज झेल सकता है वही चार्ज हम दोनों में कॉमन रखेंगे, क्योंकि यदि हमने पांच से ज्यादा मिली कुलाम का चार्ज इस सर्किट में जाने दिया तो ये तो झेल लेगा थ्री टू जा सिक्स वाला, लेकिन ये झेल नहीं पाएगा। तो हम मानेंगे कि जो इसका जो चार्ज है यही चार्ज हम फाइनल चार्ज रखेंगे, ठीक। तो वैसे ही इस पूरे सर्किट को सीरीज में जोड़ने पर इसकी टोटल कैपेसिटेंस क्या होगी, टोटल कैपेसिटेंस वाला लो सीरीज में है ना, तो three into one C one C two upon C one plus C two, तो टोटल कैपेसिटेंस तुम्हारी थ्री बाई फोर हो जाएगी, ये टोटल कैपेसिटेंस हो जाएगी। तो जो टोटल चार्ज जाना चाहिए वो जाना चाहिए, टोटल कैपेसिटेंस को टोटल we से मल्टीप्लाई कर लो, तो थ्री बाई फोर ये माइक्रोफैरेड या मिली कुलाम वाला भाई, ये इतना मिली कुलाम का चार्ज जाएगा। हम कह रहे हैं ये जो चार्ज है वो इस पर आने वाले चार्ज के ही बराबर होना चाहिए, इससे ज्यादा चार्ज होना नहीं चाहिए। कितना, जितना Q equal to C into V, पांच मिली कुलाम के चार्ज से ज्यादा होना नहीं चाहिए, क्योंकि इसके चार्ज के बराबर हो गया तो ये देखो ये, ये हमने टोटल चार्ज की एक स्टेप बना ली। हमने पहले टोटल सी बनाया, C one C two upon C one plus C two, total C को टोटल वी से मल्टीप्लाई कर दिया तो हमें सर्किट का टोटल चार्ज निकाल आया। लेकिन हम ये कह रहे हैं कि ये जो टोटल चार्ज है वो कम चार्ज स्टोर करने वाले कैपेसिटर के चार्ज के ही बराबर होना चाहिए, क्योंकि यदि हमने उससे ज्यादा चार्ज इस सर्किट में जाने दिया तो ये तो झेल लेगा, ये नहीं झेल पाएगा, गड़बड़ हो जाएगा। तो हम इस पर इसके, अ, ब्रेकडाउन वोल्टेज के करस्पॉन्डिंग चार्ज लेंगे, Q equal to C V. तो यहाँ टोटल चार्ज की वैल्यू हम फाइव भाई मिली कुलाम वाला ले लेंगे, तो ये फोर अपॉन थ्री वी हो जाएगा, तो ये हो जाएगा सॉरी थ्री अपॉन फोर वी, तो ये फाइव मिली कुलाम ये हो जाएगा, थ्री अपॉन फोर वी हो ये हो जाएगा, मिली कुलाम मिली कुलाम कैंसिल हो जाएगा और ये वी की वैल्यू निकल आएगी, यही वी तो टोटल वोल्टेज है, तो ये हो जाएगा बीस बटे तीन वोल्ट, बीस बटे तीन किलो वोल्ट आ जाएगा, ठीक है।
ठीक है, वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन देखो, in the network of resistor are shown in the figure the effective resistance between A and B. तो देखो ये ऊपर वाले दोनों का रेशियो नीचे वाले दोनों के रेशियो के बराबर है, तो ये व्हीट स्टोन ब्रिज होगा, ये तो कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, अब आर और आर को टू आर कहेंगे, आर और आर को टू आर कहेंगे, आर और आर को टू आर कहेंगे। ठीक है, ठीक है, इसके बाद इधर आ जाओ और आर और आर को टू आर कहेंगे। ठीक, ध्यान से देखो, ये देखिए आर और आर, देखो ये इन दोनों का रेशियो इन दोनों के रेशियो के बराबर है, तो ये आपका व्हीट स्टोन ब्रिज हो जाएगा, बीच वाला काम नहीं करेगा। तो ये दोनों सीरीज में टू आर, ये दोनों सीरीज में टू आर, ये दोनों सीरीज में टू आर, ये तीनों एक दूसरे के पैरेलल हो गए, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी two R by three. Two R by three को आर के साथ जोड़ लो, two R by three plus R, ये हो जाएगा फाइव आर बाई थ्री, ये फाइव आर बाई थ्री आ जाएगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट देखिए, in the experiment of simple pendulum we have taken the thread of, uh, we have taken the thread of 140 metre, लंबाई जो है 140 मीटर हो गई, and the amplitude of 5 centimetre to begin with it, ये 5 सेंटीमीटर का, uh, एम्पलीट्यूड हो गया। आपसे एंगल पूछा है, ठीक है, तो थीटा आप आर्क अपॉन रेडियस लगा दो बस, कोई बड़ी बात थोड़ी ना है, आर्क अपॉन रेडियस, तो आर्क हो जाएगा 5, रेडियस हो जाएगी एक बटे एक बटे चालीस, ये लगभग लगभग सॉल्व होकर आपका 2 डिग्री के आसपास आ जाएगा। ठीक है, पहले रेडियन में आएगा, फिर इसको जो है आप डिग्री से चेंज कर लीजिएगा, पाई बटे एक सौ अस्सी मल्टीप्लाई करके। चलो नेक्स्ट देखिए, two rod of different material having coefficient of thermal expansion alpha 1 and alpha 2, ध्यान दो जा, two rod of different material having coefficient of thermal expansion alpha 1 and alpha 2, Young modulus y1 and y2 are fixed between two rigid wall. The rods are heated such that they undergo same increase in temperature. There is no bending of the rod. Alpha 1 and alpha 2 is two is to three. Alpha 1 and alpha 2 is two is to three.
Two is to three. The thermal stress develop in the rod are equal. देखो थर्मल स्ट्रेस का फॉर्मूला पहले क्या है, तो पूछा है Y one upon Y two क्या होगा। आप याद करिए थर्मल स्ट्रेस का फॉर्मूला क्या होता है, थर्मल स्ट्रेस, थर्मल स्ट्रेस का फॉर्मूला होता है वाई अल्फा डेल्टा थीटा, ठीक है, ये थर्मल स्ट्रेस का फॉर्मूला होता है वाई अल्फा डेल्टा थीटा। तो कह रहा है दोनों के थर्मल स्ट्रेस सेम है, तो Y one alpha one delta theta one, Y two alpha two delta theta two same, ठीक। अब कह रहा है, अ, same, same increase in temperature, तो delta theta one delta theta two cancel हो गया। Y one upon Y two आपसे पूछा है, तो ये alpha two upon alpha one हो जाएगा, तो ये सॉल्व होके थ्री टू टू आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the power supplied by the magnetic force acting on the moving charge. तो देखो भैया, जो चार्ज पार्टिकल और मैग्नेटिक फोर्स दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं और पावर का फॉर्मूला एफ डॉट वी होता है, तो परपेंडिकुलर क्वांटिटी का डॉट प्रोडक्ट हमेशा क्या आएगा, जीरो। मैग्नेटिक फोर्स हमेशा मोशन ऑफ चार्ज पार्टिकल के परपेंडिकुलर लगता है, इसीलिए इनका डॉट प्रोडक्ट जीरो होता है, तभी पावर स्पेंट जीरो आएगी। तो power spent is always zero, क्योंकि मैग्नेटिक फोर्स हमेशा motion of the charge particle के परपेंडिकुलर लगेगा। अब magnetic force motion of the charge particle के परपेंडिकुलर लगेगा तो पावर हमेशा जीरो आएगी। अब देखो क्वेश्चन है, particle start from rest under the action of constant force, the distance covered by first three second is x. देखो फर्स्ट थर्टी सेकेंड में वो दूरी चलता है एक्स, सेकेंड थर्टी सेकेंड में जो दूरी चलता है वो वाई। हम जानते हैं इक्वल, इक्वल टाइम इंटरवल के लिए जो डिस्टेंस होती है वो एक तीन पाँच सात के रेशियो में होती है। इक्वल टाइम इंटरवल के लिए ट्रैवल डिस्टेंस हमेशा एक तीन पाँच के रेशियो में होती है। यदि ये एक्स है तो ये थ्री एक्स होगी, ये फाइव एक्स होगी, ऐसे ही होगा। तो हम सीधे सीधे कह सकते हैं वाई बराबर थ्री एक्स, ठीक है। यदि पहले तीस सेकंड में एक्स दूरी चली गई है तो अगले तीस सेकंड में थ्री एक्स चली जाएगी, अगले तीस सेकंड में फाइव एक्स। इक्वल टाइम इंटरवल के लिए ट्रेवल डिस्टेंस एक तीन पाँच सात के रेशियो में होती है। तो पहले तीस सेकंड में एक्स चली है, अगले तीस सेकंड में वाई चली, तो वाई बराबर ये जो वाई है इसको हम थ्री एक्स कह सकते हैं। अब हमें एक्स अपॉन वाई का रेशियो चाहिए तो एक्स अपॉन वाई कर दो तो यहाँ वन अपॉन थ्री हो जाएगा। चूंकि ऑप्शन में स्क्वायर में चाहिए तो x square upon y square कर दो तो एक बटा नाइन आ जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखो क्वेश्चन नंबर उन्नीस। If A and B are the two vector angle between them root three A cross B is A cross B, अरे भैया ए डॉट बी होगा बगल में, ठीक है। तो root three mod of A cross B is equal to A dot B Find the angle between them. तो ए क्रॉस बी को हम ए बी साइन थीटा लिख देंगे, ए डॉट बी को हम ए बी कॉस थीटा लिख देंगे, ए बी ए बी कैंसिल हो जाएगा, tan theta is equal to one by root three हो जाएगा, टेन थर्टी डिग्री हो जाएगा, थीटा बराबर थर्टी डिग्री हो जाएगा। ठीक है, समझो, a block of mass M is in constant with cart C as shown in the figure. Figure गायब हो गया लेकिन मुझे आइडिया है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, मैं सिखा देता हूँ। प्रिंटिंग मिस्टेक हो गई, हो जाती, बहुत ही पुराना बेसिक neet में कई बार आया हुआ सवाल है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। A block of mass M in constant, constant नहीं कॉन्टेक्ट होगा, contact with cart C as shown in the figure. The coefficient of static friction between the block and the cart is mu. भैया ये एक कार्ट है, यहां पर एक ब्लॉक है। अब इस ब्लॉक को जब हम ए एक्सेलरेशन से आगे धक्का मारते हैं तो सूडो फोर्स पीछे की ओर लगता है एम ए। ठीक है, जब हम इस कार्ट को ए एक्सेलरेशन से आगे की ओर धक्का मारते हैं तो इस पर सूडो फोर्स पीछे की ओर लगता है एम ए। जब ये एम ए फोर्स से दबाता है तो ये सारा का सारा फोर्स हमें नॉर्मल रिएक्शन के रूप में मिल जाता है। समझिए समझिए समझिए, ये जो कार्ट है जब हम इसको ए एक्सेलरेशन से धक्का मारते हैं तो इस ब्लॉक पर सूडो फोर्स पीछे की ओर लगता है एम ए। एम ए फोर्स से जब ये सरफेस को दबाता है तो उतना को उतना हमें नॉर्मल रिएक्शन एम ए के रूप में मिल जाता है। अब जब बॉडी अपने वेट के कारण नीचे जाना चाहती है तो फ्रिक्शन ऊपर लगेगा। तो यदि ये फ्रिक्शन इस वेट से या तो बराबर हो या तो बड़ा हो, मतलब ये जो फ्रिक्शन है वो या तो इससे बराबर हो या तो बड़ा हो, तो ये मामला बन जाएगा। और नॉर्मल रिएक्शन की वैल्यू क्या रखेंगे, एम ए। तो ये M A should be greater equal to M G होना चाहिए। एम से M cancel, A should be greater equal to G by mu हो जाएगा। तो जी बाई म्यू भी सही है, equal to G by mu भी सही है, second and third, fourth option सही हो जाएगा। ठीक है, bullet fired from the gun, the force on the bullet is given by 400 into 10। देखो भैया फोर्स दे रखा है 400, 400 माइनस 2 इंटू 10 की पावर 5 टी। ठीक है, if the F is the Newton, T is the second, the force on the bullet becomes zero as shown, it leaves the barrel. What is the average impulse? देखो इंपल्स का जो बेसिक फॉर्मूला है वो इंटीग्रेशन टी वन से T two F D T होता है। तो हमें पता करना पड़ेगा किस टाइम तक इस पर फोर्स लगा। तो जब ये बैरल से जा, देखो ये बैरल है, पहले तो बुलेट यहाँ फंसी थी, वो तो time t equal to zero हो गया। जब बुलेट इस बैरल से बाहर निकली तो उस पर फोर्स लगना बंद हो गया। तो ये किस टाइम पर बाहर निकली उसको निकालने के लिए हम फोर्स की वैल्यू को जीरो के बराबर रख दें तो हमें वो टाइम मिल जाएगा। तो ये हो जाएगा 400 हंड्रेड इक्वल टू टू इंटू टेन की पावर फाइव इंटू टी। तो ये टू से टू कैंसिल हो जाएगा, ये 200 आ जाएगा, ये टेन की पावर फाइव नीचे आ जाएगा, तो t is equal to आ जाएगा 200 इंटू टेन की पावर माइनस फाइव, या आ जाएगा टू इंटू टेन की पावर माइनस थ्री। ये टाइम हो गया, ठीक। अब हमें जो रेंज लेनी पड़ेगी वो जीरो से टी की लेनी पड़ेगी, क्योंकि केवल इतने टाइम तक ही फोर्स लगा है। तो बाद में टी रख देंगे, पहले इंटीग्रेशन कर देते हैं। ये हो जाएगा 400 हंड्रेड माइनस टू इंटू टेन की power five t d t, इसका हमें इंटीग्रेशन करना है, तो इंटीग्रेशन कर लो, तो ये हो जाएगा 400 हंड्रेड t minus two into ten की पावर फाइव, टी का integration t square by two. ये आपकी रेंज हो गई जीरो से टी। तो जीरो लेने की जरूरत नहीं, केवल टी ले लो, तो बस टी की वैल्यू रख दो, तो 400 हंड्रेड इंटू टी, टी यही रखोगे, टू इंटू टेन की power minus three, two into ten की पावर फाइव, यहां पे ये नीचे टू है ही है, टी का स्क्वायर कर दो तो ये फोर इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स। बस इस वैल्यू को सॉल्व कर लो, टू से टू कैंसिल, ठीक। तो ये आपका आ जाएगा पॉइंट एट, राइट, आठ सौ में से टेन की पावर माइनस थ्री तो ये पॉइंट एट आ जाएगा, ये आ जाएगा पॉइंट फोर, सॉल्व होके पॉइंट फोर आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। And cyclic process A B C D shown in the PV diagram, B C D A are the rectangular hyperbola. आपको इस पे कौन सा स्टेप सही होगा? देखो सबसे पहले ए बी को पहचानते हैं, ए से बी को पहचानो। ए से बी में क्या है ध्यान से देखो, ए से बी, इस पहले इस ग्राफ को देखो फिर इसको देखकर हम इसको बना लेंगे। ए से बी में क्या है आपका प्रेशर कांस्टेंट है, वॉल्यूम बढ़ रहा है, प्रेशर कांस्टेंट है। जब भी प्रेशर कांस्टेंट होता है तो volume directly proportional to temperature होता है। ए से बी में प्रेशर कांस्टेंट है, ए से बी में यदि प्रेशर कांस्टेंट है तो हम एक्सप्रेशन बोलेंगे कि volume directly proportional to temperature होगा। चूंकि यहां वॉल्यूम बढ़ रहा है तो टेम्परेचर भी बढ़ेगा। ये ए से बी की बात हो गई। बी से सी की बात करते हैं, इसमें तो रेक्टेंगुलर हाइपरबोला है तो टेम्परेचर कांस्टेंट होगा, टेम्परेचर कांस्टेंट होगा, pressure inversely proportional to volume हो जाएगा। चूंकि वॉल्यूम बढ़ रहा है तो प्रेशर घट रहा होगा। चलो सी से डी की बात करते हैं, सी से डी की बात करते हैं। सी से डी में वॉल्यूम कांस्टेंट है, वॉल्यूम कांस्टेंट है तो pressure directly proportional to temperature होगा। अब चूंकि प्रेशर घट रहा है तो टेम्परेचर भी घटेगा, ठीक है। फिर डी से ए की बात कर लो, डी से ए में क्या हो रहा है, फिर रेक्टेंगुलर हाइपरबोला है, तो टेम्परेचर कांस्टेंट होगा, टेम्परेचर कांस्टेंट होगा, चूँकि प्रेशर बढ़ रहा है तो वॉल्यूम घटेगा। अब हमें ऐसा देखना है जो इस कंडीशन को फॉलो कर रहा हो। देखो कैसे देखें, सबसे देखो प्रेशर और टेम्परेचर के बीच ग्राफ देखना है तो हम प्रेशर और टेम्परेचर का लेंगे, तो प्रेशर कांस्टेंट टेम्परेचर बढ़ना चाहिए, pressure constant, pressure constant temperature बढ़ रहा है ए बी में, यहाँ पे प्रेशर कांस्टेंट नहीं है, ए बी में यहाँ भी प्रेशर टेम्परेचर प्रेशर कांस्टेंट नहीं है, एक यहाँ पे कांस्टेंट है। तो या तो पहला हो सकता है या तो चौथा हो सकता है। प्रेशर कांस्टेंट और टेम्परेचर बढ़ रहा हो, तो ए बी में ये दोनों तो नहीं हो सकते, सेकंड और थर्ड तो नहीं हो सकते, क्योंकि इसमें प्रेशर कांस्टेंट और टेम्परेचर बढ़ नहीं रहा, ऐसा नहीं है। ठीक, उसका सेकंड है प्रेशर घट रहा हो वॉल्यूम बढ़ रहा हो, प्रेशर और टेम्परेचर में, सॉरी बीसी कैसा होगा, टेम्परेचर कांस्टेंट प्रेशर घट रहा हो, टेम्परेचर कांस्टेंट और प्रेशर घट रहा हो, बीसी टेम्परेचर कांस्टेंट प्रेशर घट रहा है, ये भी सही है, टेम्परेचर कांस्टेंट प्रेशर घट रहा है, ये भी सही हो गया, दो हो गया, अभी तो एक जैसे हो गया। तीसरा देखते हैं सीडी, सीडी में क्या चाहिए, प्रेशर घट रहा हो और टेम्परेचर भी घट रहा हो, प्रेशर और टेम्परेचर, प्रेशर और टेम्परेचर दोनों घट रहे हैं, तो प्रेशर और टेम्परेचर इसमें नहीं घट रहा है, इसमें तो प्रेशर कांस्टेंट हो गया, प्रेशर और टेम्परेचर दोनों इसमें घट रहे हैं, तो आपका फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हील, सिंपल बो, बोर मॉडल और not applicable for H E four, भैया सही है क्योंकि one, more than one electron होगा तो कैसे काम करेगा, ठीक है, मोर देन वन इलेक्ट्रॉन हो, सिंगल इलेक्ट्रॉन मॉडल पे बोर मॉडल काम करता है, इसलिए बोर मॉडल इस पे काम नहीं करेगा। Body weight 400 newton on the surface of earth, how much it will weight 1/4 from the centre of earth. समझिए, अर्थ के अंदर के पॉइंट पर acceleration due to gravity zero होती है, फिर अंदर के पॉइंट पर आगे बढ़, मतलब देखो सेंटर पे acceleration due to gravity zero होती है, बात समझिए, अर्थ के सेंटर पे, अर्थ के सेंटर पे acceleration due to gravity zero होती है और अंदर के किसी भी पॉइंट पर जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है वो आर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है और सरफेस पर मैक्सिमम होती है। तो जब आप अंदर आएँगे तो जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है वो सरफेस की वन बाई आर हो जाएगी। ठीक, तो जब ग्रेविटी वन बाई आर के हिसाब से घटेगी, मतलब देखो सेंटर से आगे जाने पे बढ़ती है और नीचे आने पे घटेगी, तो आपको इस बात को समझना है कि अंदर के पॉइंट पे जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी वो आर के हिसाब से बढ़ती और घटती है। ठीक है, तो जब आपका रेडियस पहले का वन फोर्थ हो जाएगा तो जो वेट है, भैया देखो यदि आर दूरी पर acceleration due to gravity g है तो आर बाई फोर पर acceleration due to gravity g by four हो जाएगा। तो इसी तरह से जो वेट है वो भी वन बाई फोर्थ हो जाएगा। मेरी बात को समझिए, ए, जो सेंटर पे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होती है वो जीरो होती है। सीखो बच्चा, सेंटर पे acceleration due to gravity zero होती है, अंदर के पॉइंट पर acceleration due to gravity R dash को फॉलो करती है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आर होती है। तो सरफेस पर यदि जी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आर है तो यदि यहाँ आर पर हम जी बोल दें तो आर बाई फोर पे जी बाई फोर हो जाएगा। अब ग्रेविटी वन बाई फोर होगी तो वेट भी वन बाई फोर हो जाएगा, तो 400 का वन फोर्थ कितना हो जाएगा, 100 न्यूटन। सही है। देखो in two slit, uh, uh, Young's experiment है width ratio one is to nine, ratio of the intensity at the maxima and minima interference. देखो भैया विड्थ का रेशियो दे रखा है, विड्थ का रेशियो दे रखा है तो आप यहां से इंटेंसिटी का रेशियो निकाल सकते हो ए स्क्वायर के टर्म से, ठीक। जब आप इसमें इंटेंसिटी का रेशियो निकाल लोगे तो इंटेंसिटी के रेशियो से आप फिर I maximum upon I minimum को चेक कर सकते हैं। देखिए जरा इसको, देखो भाई आपको इंटेंसिटी का रेशियो दे रखा है, ठीक, इंटेंसिटी का रेशियो दे रखा है, विड्थ का रेशियो एम्पलीट्यूड के रेशियो के बराबर होता है। देख लो भैया आपको इंटेंसिटी का रेशियो दे रखा है, विड्थ का रेशियो एम्पलीट्यूड के रेशियो के बराबर होता है, तो एम्पलीट्यूड के रेशियो के बराबर होता है, तो एम्पलीट्यूड का रेशियो और विड्थ का रेशियो एक ही चीज है, तो ये आपका वन बाई नाइन हो गया। तो आपको इंटेंसिटी का रेशियो दे रखा है वन बाई नाइन, तो यहां से आप ऐसा कह सकते हैं I two equal to nine I one, I two equal to nine I one. अब मैक्सिमम इंटेंसिटी और मिनिमम इंटेंसिटी का रेशियो पूछा है, मैक्सिमम होगा root I two plus root I one का होल स्क्वायर, मिनिमम होगा root I two minus root I one का होल स्क्वायर। तो रूट आई टू करोगे तो रूट नाइन आई वन हो जाएगा, तो three root I one plus root I one का होल स्क्वायर, यहां हो जाएगा three root I one minus I one का होल स्क्वायर, ये हो जाएगा फोर रूट आई वन का होल स्क्वायर, ये हो जाएगा टू रूट आई वन का होल स्क्वायर, ये सोलह बटे चार आ जाएगा, फोर इस टू वन आ जाएगा। ठीक है, हाँ, width directly proportional to I होता है, ठीक है ना, ठीक है। अब बच्चों ये क्वेश्चन आपको Waseem Sir आके बढ़िया से कराएंगे।
गुड इवनिंग। चलिए भाई स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 तक हो गया, क्वेश्चन नंबर 26 से चलो क्वेश्चन नंबर 26, क्वेश्चन नंबर 36 में, आ, तो 26 में चलो यहाँ पर एक रे दे रखी है जिसमें इंसिडेंट एंगल दे रखा है 60। क्वेश्चन में बताना है कि ये म्यू का वैल्यू क्या होगा, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ प्रिज्म का वैल्यू क्या होगा। तो आपने यहाँ पर देखा ध्यान से कि हमारे पास दो सरफेस है, इसको अगर ए बी लिखें तो एक इंटरफेस ए बी हो गया और एक मान लो ए बी सी डी, इसको अगर डी माने तो आप यहाँ पर देखो तो जहाँ पर हमको टी आई आर हो रहा है, एंगल ये 60 डिग्री है भाई, यहाँ पर एंगल है 60 डिग्री, ये नॉर्मल है, ये रे, रे ऐसे आ रही है, ठीक है। अब देखो ध्यान से, यहाँ पर जो ए बी सरफेस पे अगर इस पे स्नेल्स लॉ लगाएँ, ठीक है, एक तो मेथड है कि आप स्नेल्स लॉ लगाओ, ये वाला एंगल यहाँ से निकालें और फिर इस जो ए डी सरफेस पे है, जो ए डी सरफेस है इस पे टी आई आर हम लोग देखें, क्योंकि रे दूसरे मीडियम में नहीं जा रही है, तो ए डी सरफेस पे क्या हो रहा है, टी आई आर। और टी आई आर होने की कंडीशन क्या है कि यहाँ पर जो इंसिडेंट रे होगी, ये वाला एंगल इंसिडेंट की जो वैल्यू होगी या इंसिडेंट एंगल वो क्रिटिकल से ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है ना। एक तो मेथड आपको सोल्यूशन में जो दिया है वो है, आपको इसका शॉर्टकट बता रहे हैं और वो बिल्कुल आसान आपका होगा। सेम प्रोसेस हम लोग पढ़ते हैं किसमें, सेम प्रोसेस हम लोग पढ़ते हैं ऑप्टिकल फाइबर में। और ऑप्टिकल फाइबर में हम लोगों ने अगर पढ़ा था, आपको याद हो तो यहाँ पर जो कोर होता था ये डेंसर मीडियम का होता था और इसके बाहर जो होता है ये रेयर मीडियम होता है। और रे जब इसमें आती थी और इंसिडेंट एंगल यहाँ पर हम लोग लेते थे आई, तो यहाँ पर एक फार्मूला लिखते थे sine I equal to under root mu denser का स्क्वायर माइनस म्यू रेयर का स्क्वायर।
अब क्वेश्चन में इंसिडेंट एंगल 60 है, ठीक है ना, तो साइन आई की जगह पर हम लोग लिखेंगे साइन 60। डेंसर मीडियम का यानी म्यू का वैल्यू निकालना है, तो म्यू स्क्वायर, रेयर मीडियम मतलब एयर है, मतलब 1 हो गया, under root mu square minus one. 60 का वैल्यू होता है root three by two equal to हो गया under root mu square minus one. दोनों तरफ स्क्वायर करेंगे और तो वैल्यू हो जाएगा three by four plus one equal to हो गया म्यू स्क्वायर। सॉल्व करेंगे तो ये हो गया सेवन बाई फोर और म्यू का value under root seven by four. तो ये आपको बहुत आसान लगेगा इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। आप ऑप्टिकल फाइबर वाला कॉन्सेप्ट लगाएँ, इससे आंसर बिल्कुल आसानी से लग जाएगा, ठीक है। तो पहला आंसर इसका, इसका आंसर जो आएगा under root seven by four, answer number four होगा, चौथा आंसर करेक्ट होगा, ठीक है ना। NEET में क्वेश्चन दिया है, वहाँ पर एंगल, यहाँ पर एंगल शायद 30 लिया है, NEET में एंगल यहाँ पर 30 लिया है, तो वहाँ से निकाल सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है question number 27। The coefficient of mutual induction when magnetic flux change by 2 into 10 की power minus two and current change by point zero one ampere is. तो म्यूचुअल इंडक्शन का वैल्यू बताना है। आपको मालूम है कि यहाँ पर चेंज इन फ्लक्स बराबर क्या लिख सकते हैं, टोटल फ्लक्स चेंज की वैल्यू किसके बराबर होती है, या इसको ऐसे लिखें, induce EMF in secondary equal to M D I by D T in primary, ऐसे लिखते हैं। और इंड्यूस ईएमएफ को हम लोग क्या लिख सकते हैं, D phi by D T, D phi by D T बराबर क्या लिख सकते हैं, यहाँ पर हो गया M D I by D T. Question में ये लिख सकते हैं इसको change delta phi by delta T बराबर हो गया M delta I by delta T. अब जरा क्वेश्चन में देखो, यहाँ पर फ्लक्स में चेंज दे रखा है, flux changes by two into ten की पावर माइनस टू, तो ये फ्लक्स चेंज की वैल्यू क्वेश्चन में दे रखा है टू इंटू टेन की, अच्छा टी से टी कैंसिल कर दें तो चेंज इन फ्लक्स हो गया टू इंटू टेन की पावर माइनस टू। एम की वैल्यू म्यूचुअल इंडक्शन निकालना है और करंट चेंज की वैल्यू क्वेश्चन में गिवन है कितना है पॉइंट जीरो वन, तो ये टू से two upon point zero one तो ये कट जाएगा, तो आंसर आ जाएगा M equal to two, two henry. तो करेक्ट आंसर होगा टू हेनरी, पहला आंसर होगा, ठीक है, क्लियर है भाई। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं, question number 28। Three waves of amplitude 12 micrometre, 4 micrometre and eight, uh, 9 micrometre but a same frequency arrive at a point in a medium with successive phase difference, successive phase difference of pi by 2, then resultant amplitude रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड निकालना है। देखो सभी में सक्सेसिव यानी 12 और 4 के बीच में पाई बाई टू का फेज डिफरेंस और 4 और 9 के बाद में पाई बाई टू का फेज डिफरेंस हो गया, ठीक है ना। इसका मतलब हुआ 12 और 9 में जो फेज डिफरेंस होगा वो पाई का फेज डिफरेंस होगा। 12 और 9 में फेज डिफरेंस कितना होगा, 9, यहाँ पर हो गया पाई का। तो पहले 12 और 9 का पाई में फेज डिफरेंस है, इसका, इसका मतलब हुआ अगर दो वेक्टर हैं और उनका फेज डिफरेंस पाई है तो इनका रिजल्टेंट होगा, इनको आपस में घटा दें। तो हम लोग क्या करेंगे, 12 में से 9 को घटा दें तो ये एम्पलीट्यूड आ गया हमारा 12 माइनस नाइन, तो ये वैल्यू आ गया 3, ठीक है ना। तो ये 12 और 9 का जो फेज डिफरेंस हो गया उसका रिजल्टेंट आया 3। अब 3 और 4 के बीच में एंगल बना 90, तो 3 और 4 का अगर हम लोग रिजल्टेंट निकालें तो ये अगर इसको 3 बोले इसको 4 बोले, इनके बीच का एंगल 90 डिग्री है तो रिजल्टेंट क्या हो जाएगा 5, तो एम्पलीट्यूड का वैल्यू आएगा 5, तो करेक्ट आंसर होगा थर्ड। क्लियर बात। तो हम लोगों ने 12 और 9 का पहले क्या निकाल लिया, इनके बीच का फेज डिफरेंस, सभी के बीच में पाई बाई टू का है, इसका मतलब हुआ 12 और 9 के बीच में पाई का फेज डिफरेंस, इसका मतलब इन दोनों का जो डिफरेंस आएगा वो 3 आएगा और 3 और 4 परपेंडिकुलर होंगे तो इसका मतलब इनका रिजल्टेंट 5 आएगा। अच्छा क्वेश्चन था भाई ये। Question number 29, total energy निकालना है क्वेश्चन में। First excited state of hydrogen atom is about 0.34, तो टोटल एनर्जी की वैल्यू फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट में दे रखा है माइनस थ्री पॉइंट फोर। काइनेटिक एनर्जी निकालनी है तो काइनेटिक एनर्जी तो बिल्कुल आसान हो गई, kinetic energy equal to minus का टोटल एनर्जी, तो ये माइनस साइन है टोटल एनर्जी का और माइनस कर देंगे तो आंसर आ जाएगा प्लस का 3.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। आंसर होगा पहला, पहला आंसर होगा, ठीक है ना। आपको मालूम है काइनेटिक एनर्जी इक्वल टू होता है माइनस का potential energy by 2। Kinetic energy potential energy में अगर रिलेशन पूछता तो ये आंसर निकल आता। चलिए अगला क्वेश्चन है question number 30। Steam at 100 degree centigrade is pass into 20 gram of water at 10 degree centigrade. What when water require a temperature of 80 degree. देखो यहाँ पर वाटर है, वाटर जो कितने पे है, स्टीम 100 पे है, वाटर है 10 डिग्री, ये 10 डिग्री सेंटीग्रेड पे वाटर है, ये वाटर है, ठीक है ना, और इसका मास दिया है कितना, 20 ग्राम, तो ये मा-, वाटर है 20 ग्राम, और इसका टेम्परेचर कितना हो जाएगा, 80 डिग्री। इसका टेम्परेचर हो गया 80 डिग्री। जब क्या किया गया, इसमें स्टीम डाल दिया गया, तो इसमें मान लेते हैं ये हमारा स्टीम है और स्टीम यहाँ पर, अ, 100 डिग्री पे है, तो ये हमारा स्टीम जो है वो 100 डिग्री का स्टीम इसमें मिलाया जा रहा है और इसका मास हम लोगों ने मान लिया एम ग्राम स्टीम इसमें मिलाया जा रहा है, ठीक है ना। जब इसमें स्टीम मिलाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, वाटर का टेम्परेचर चेंज हो गया, कितना हो गया 80। क्वेश्चन में बताना है कि कितना वाटर प्रेजेंट होगा, तो जितना स्टीम यहाँ कंडेंस होगा वाटर में उतना स्टीम कंडेंस होके वाटर बना देगा। तो पहले 20 है तो इसका आंसर 20 से ज़्यादा आएगा, क्योंकि यहाँ पर जो मास है, जो स्टीम कंडेंस होगा वो भी वाटर में बदल जाएगा। तो अगर हम लोग m का यहाँ पर m की वैल्यू निकाल लें तो 20 में m जोड़ देंगे तो टोटल वाटर आ जाएगा। क्लियर है? चलो देखो कैसे निकालेंगे इसमें। यहाँ पर स्टीम, अब इसको कन्वर्ट करते हैं। देखो स्टीम सबसे पहले कन्वर्ट होती है, 100 डिग्री का स्टीम बदलेगा 100 डिग्री के वाटर में, तो 100 डिग्री के वाटर में बदलेगा स्टीम। तो स्टीम जब वाटर में बदलेगा तो फेज चेंज हो रहा है, और फेज चेंज होने में हम लोग लगाते हैं एम इंटू एल। तो हीट का formula M into L, latent heat of vaporisation लिखेंगे, ठीक है ना। चलो वैल्यू रखते हैं यहाँ पर। अच्छा, अब 80 से 100 से ये किसमें कन्वर्ट होगा, 100 से 80 डिग्री के वाटर में कन्वर्ट होगा। तो देख लेते हैं कितनी हीट रिलीज करेगा। तो यहाँ पर ये हो गया हमारा Q1 और ये हमारा हो गया Q2। Q2 की वैल्यू अगर देखें तो MC डेल्टा थीटा लगाएंगे, ठीक है ना। और यहाँ से जो हीट होगी, कितनी हीट इसको रिक्वायर्ड है, हीट रिक्वायर्ड, हीट रिक्वायर्ड की वैल्यू क्या लिखेंगे, ये भी वाटर ये भी वाटर, तो ये लगाएंगे MC delta theta. Heat loss equal to heat gain, ये करना है हमको। चलो कितनी हीट की रिक्वायर्ड है और कितना ये स्टीम देगा। चलो इसका मास है, यहाँ पर लिखेंगे मास है M, latent heat of vaporisation है 540 प्लस यहाँ पर मास एम है, स्पेसिफिक हीट 1, टेम्परेचर डिफरेंस 100 से 80, टेम्परेचर डिफरेंस हो गया, टेम्परेचर डिफरेंस हो गया 20 का। ये हो गया हमारा जो हीट लॉस हो रहा है equal to heat gain. Heat कौन गेन करेगा, वाटर। कितना है M C delta theta, M का वैल्यू 20, 20, सी का वैल्यू 1, टेम्परेचर डिफरेंस ये 10 है ये 80 है तो 70 का डिफरेंस आएगा, ठीक है। ऊपर सॉल्व करते हैं तो 540 प्लस 20 एम मिलके हो गया फाइव सिक्सटी, फाइव, हाँ, फाइव सिक्सटी एम।
560 m इक्वल टू हो गया 20 इंटू सेवेंटी, तो m का वैल्यू निकालना है, तो m इक्वल टू हो गया 20 into seventy divided by 560, 560, 0 से 0 काट दें, अगर ये 20 ये 3 से काट लें, लगभग ये टू पॉइंट्स, 2.5 के आसपास आंसर आ रहा है इसमें ग्राम में। मास जो स्टीम हुआ इसका वैल्यू कितना आ गया 2.5 ग्राम, ठीक। चलो ध्यान से देखो, पहले वाटर कितना था 20 ग्राम, इसमें स्टीम कितना कंडेंस होके आ गया 25 ग्राम, तो टोटल वाटर कितना प्रेजेंट हो गया 20 प्लस 2.5, तो आंसर हो जाएगा 22.5। क्लियर है भाई, बताओ क्लियर हो गया ये? तो यहाँ पर आप पहले स्टीम से, स्टीम से कितनी एनर्जी लॉस होगा वो निकाल लें, और वाटर को कितना हीट रिक्वायर्ड है वो देख लें, दोनों को बराबर कर दें तो आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर, तो आंसर इसका आएगा, इसमें आंसर जो आया था वो फोर्थ आएगा, अ, 31। Photon absorb in a matter are converted to heat. अब देखो फोटोन जो एनर्जी एब्जॉर्ब कर रहा है वो हीट में कन्वर्ट हो रहा है। A source emitting n photon per second of frequency nu is used to convert 1 kilogram ice. जो एनर्जी यूज हो रहा है उसको किसमें कन्वर्ट करा रहे हैं, 1 किलोग्राम आइस को 0 डिग्री के कन्वर्ट करना है 0 डिग्री के वाटर में, तो कितना समय यहाँ पर लगेगा? क्वेश्चन में हमको क्या निकालना है, टाइम। कौन सा भाई, दिख नहीं रहा भाई, लैग हो रहा है, दिख रहा है बताओ भाई, दिखाई पड़ा कि नहीं, जरा एक बार बताओ, स्क्रीन आपको दिख रहा है? थोड़ा एक सेकंड दिखा देते हैं, लैग हो रहा है बहुत। शुभम तो लैग बहुत कर रहा है यार, स्क्रीन सही नहीं दिख रही क्या?
फुल बोर्ड
ठीक है, देखो बीच में लैग बहुत हो रहा है। ठीक है,
सही चल रहा है, सही चल रहा है।
चलिए ठीक,
NewLight PRAYAAS भाई।
ठीक है, चलो भाई यहाँ पर देखो फोटॉन कितना एनर्जी यहाँ पर यूज करेगा, एनर्जी ऑफ फोटॉन यूज का वैल्यू निकालें, एनर्जी ऑफ फोटॉन यूज, कितनी फोटॉन एनर्जी यूज करेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखो एक फोटान की एनर्जी होता है ई, ई होता है यहाँ पर नंबर, यहाँ पर क्या दे रखा है, फोटान पर सेकेंड, तो ये एन हो गया, और एक फोटान की एनर्जी है अगर ई, तो ये हो गया एन, और इसमें टाइम से मल्टीप्लाई कर देंगे तो N into T into E, ये आ गया हमारी एनर्जी ऑफ फोटान यूज। जितनी एनर्जी फोटान ने यूज किया उसका वैल्यू हो गया photon per second into time into energy. ठीक, अब क्वेश्चन में ये जो एनर्जी है वो किसमें कन्वर्ट कराना है, एक आइस जो कि वन किलोग्राम का है उसको कन्वर्ट करना है वाटर में, आइस जीरो डिग्री का है इसको वाटर में कन्वर्ट करना है, तो ये जो एनर्जी है उसको कन्वर्ट कराना है, आइस को करवाना है किसमें, यहाँ पर देखो ये एनर्जी यूज है, इसी एनर्जी को किसके बराबर कर दें, एनर्जी को बराबर कर दें, क्योंकि यहाँ पर आइस जो है, आइस कन्वर्ट हो रहा है किसमें, वाटर में, तो यहाँ पर हीट की वैल्यू या एनर्जी की वैल्यू क्या लिखेंगे, एम इंटू एल। तो यहाँ पर जो एनर्जी ये यूज है उसको एम इंटू एल के बराबर कर दो। अब क्वेश्चन में चूंकि डाटा निकालना नहीं है, वैल्यू नहीं निकालना है, आपको केवल क्या निकालना है क्वेश्चन में, टाइम की वैल्यू। तो टाइम इक्वल टू हो गया हमारा M into L upon N into E, और जो एनर्जी होता है उसको बोलते हैं एच सी बाई लैम्डा या एच न्यू। तो ये टाइम का फार्मूला आ गया, ठीक है। चलो यहाँ पर देखो ध्यान से, आप क्वेश्चन में पहला ऑप्शन, टाइम की वैल्यू डिक्रीज करेगा with increase in N and V fix. अगर एन का वैल्यू इंक्रीज करें, अगर एन का वैल्यू इंक्रीज करें, फ्रीक्वेंसी फिक्स हो, तो टाइम की वैल्यू डिक्रीज करेगा, बिल्कुल सही बात है। अगर यहाँ पर एन की वैल्यू इंक्रीज करेंगे टाइम डिक्रीज करेगा, पहला सही है। दूसरा, डिक्रीज विद एन फिक्स, अगर एन को फिक्स कर दें और वी को इंक्रीज करें तो फ्रीक्वेंसी के इंक्रीज करने से टाइम क्या होगा, डिक्रीज होगा, तो डिक्रीज कर रहा है, बिल्कुल सही है। तीसरा option, remain constant with N and V changing such that N B अगर कांस्टेंट हो, अगर एन और वी की वैल्यू कांस्टेंट है तो यहाँ पर टेम्परेचर की वैल्यू कांस्टेंट होगी, इसका मतलब सारे आंसर सही हैं, correct answer all of the above होगा, ठीक है। तो सारे आंसर इसमें सही हो जाएंगे। तो एनर्जी फोटॉन का लिख लें एन टी के बराबर होगा। चलिए अगला question, question number thirty two, fusion process like combining two neutron to form helium nucleus are impossible at ordinary temperature, इसका रीजन क्या है? देखो अगर देखो हम लोग को मालूम है कि दो neutron one S two plus one S two ये मिलके क्या बनाएंगे, हीलियम।
पूछा है ये ऑर्डिनरी टेम्परेचर पे ये रिएक्शन नहीं होती, इसका रीजन क्या है कि जो न्यूक्लियस होता है वो पॉजिटिव नेचर का होता है, और जब ये हीलियम, दो हीलियम आपस में मिलेंगे यानी पास में आएँगे तो उनके बीच में क्या लगेगा, चूँकि दोनों का नेचर पॉजिटिव है तो इनके बीच में लगेगा रिपल्शन। तो अगर इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्शन वहाँ पर ज़्यादा हो जाएगा तो इसका मतलब ये दोनों आपस में मिल नहीं पाएँगे। तो क्या किया जाता है कि यहाँ पर जो टेम्परेचर है और प्रेशर है उसको ये इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्शन को, इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्शन को कम करने के लिए, क्योंकि जैसे ही ये दोनों पास आएँगे अगर वो न्यूक्लियर, न्यूक्लियर फोर्स के रेंज से कम होंगे, है ना, न्यूक्लियर रेंज में नहीं आएँगे तो इलेक्ट्रोस्टैटिक वहाँ पर क्या हो जाएगा, वो डोमिनेट हो जाएगा और इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्सन उसमें हावी हो जाएगा, तो वो आपस में जुड़ने नहीं देगा। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्सन को ओवरकम करने के लिए, रिपल्स, इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्सन को ओवरकम करने के लिए हम लोग हाई टेम्परेचर, टेम्परेचर हाई रखते हैं और प्रेशर हाई रखते हैं, जिससे इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्सन कम हो जाए या खत्म हो जाए, इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्सन वहाँ पर खत्म हो जाए और वहाँ पर केवल क्या रह जाए, न्यूक्लियर, न्यूक्लियर फोर्स लगे केवल। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्सन को खत्म करने के लिए हम लोग हाई टेम्परेचर और प्रेशर का यूज करते हैं यहाँ पर, ठीक है ना। तो आंसर इसका क्या हो जाएगा, न्यूक्लियर फोर्स है लॉन्ग रेंज, ये लॉन्ग रेंज नहीं होता, ये तो शॉर्ट रेंज होता है, ठीक है ना, शॉर्ट रेंज होता है, तो ये तो पहला गलत है। दूसरा आंसर होगा ये second, nucleus are positive charge, ठीक है ना, क्लियर हो गया। तो दूसरा आंसर इसका सही होगा, तो ये सेकंड ऑप्शन करेक्ट करेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर 33। In a Young double slit experiment the source is a white light, one of the hole is covered by a red filter and another by blue filter. आपको मालूम है यहाँ पर जैसे हम लोग पढ़ते हैं किसका, यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट, यहाँ पे स्क्रीन होता है और यहाँ पर सोर्स होता है। मान लेते हैं ये सोर्स है जो कि मोनोक्रोमेटिक लाइट है, ठीक है। यहाँ पर जब इसमें से रे जाएगी, अब यहाँ पर एक कलर क्या बना दिया गया, इसको ढक दिया गया फिल्टर पेपर से, एक है रेड फिल्टर और दूसरा कैसा हो गया, दूसरा हो गया ब्लू फिल्टर। तो यहाँ पर रेड और ब्लू दो फिल्टर लगा दिए। देखो जब यहाँ से रे जाएगी तो चूँकि यहाँ पर रेड है तो ये कलर रेड हो जाएगा, ये ब्लू हो जाएगा। और आपको मालूम है रेड कलर की वेवलेंथ और ब्लू कलर की वेवलेंथ दोनों अलग-अलग हो जाएँगी। वेवलेंथ अलग हो जाने के कारण इंटरफेरेंस नहीं होगा, क्योंकि इंटरफेरेंस होने के लिए जो लाइट होनी चाहिए वो होना चाहिए था यहाँ पर मोनोक्रोमैटिक लाइट होनी चाहिए।
मोनोक्रोमेटिक लाइट का यूज किया जाता है। लेकिन चूँकि यहाँ पर दोनों अलग-अलग कलर की हो जाएगी इसलिए यहाँ पर इंटरफेरेंस नहीं होगा, ठीक है। तो डिफरेंट कलर हो गया, यहाँ पर एक रेड कलर हो गया और एक कौन सा कलर हो गया, ब्लू कलर। तो कलर अलग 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 होगा तो इंटरफेरेंस नहीं होगा, तो नो इंटरफेरेंस होगा, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 34। A graph of V versus T is shown in the figure, choose the correct. Correct बताना है। ग्राफ है x और t के बीच में, x और t के बीच में ग्राफ है, ठीक है ना। पहला यहाँ पॉइंट है A, तो ये वाला पॉइंट यहाँ पर A है। Dx, यहाँ पर देखो x और t का ग्राफ है और x t ग्राफ का अगर हम लोग स्लोप देखें, यानी dx by dt करें और dx by dt को हम लोग स्लोप बोलेंगे और dx by dt देगा वेलोसिटी। तो A पॉइंट पे जो है स्लोप का वैल्यू जीरो है, A पॉइंट पे स्लोप जीरो है, dx by dt zero होगा, इसका मतलब वेलोसिटी जीरो होगा। और वेलोसिटी जीरो का मतलब हुआ रेस्ट से छोड़ा गया, तो the particle was release from rest. तो पहला आंसर सही है। दूसरा ऑप्शन देखते हैं एट बी, यहाँ पर देखो बी पे एक्सेलेरेशन पूछा है, बी पे एक्सेलेरेशन पूछा है और ये यहाँ पर लाइन कैसी है, ये कॉनकेव लाइन है, ऊपर देखो कॉनकेव बन रहा है। कॉनकेव बनने का मतलब क्या हुआ, अगर यहाँ पर एक्सेलेरेशन निकालना है तो दो बार डिफ्रेंशिएट करें, d two x upon d t square, और ये वैल्यू बताओ भाई कॉनकेव है मतलब लेस देन जीरो है, और अगर ये वैल्यू जीरो है यानी एक्सेलेरेशन की वैल्यू, ये एक्सेलेरेशन हो गया, एक्सेलेरेशन की वैल्यू लेस देन जीरो होगा, यहाँ पर ग्रेटर देन जीरो है, यहाँ पर एक्सेलेरेशन क्या होगा, लेस देन जीरो होगा अगर ये ऐसा ग्राफ बना है। क्लियर है। तो यहाँ पर एक्सेलेरेशन क्या होना चाहिए, लेस देन जीरो, जबकि दिया क्या है, greater than zero. At D the velocity and the acceleration vanish, vanish का मतलब दोनों की वैल्यू जीरो हो गई, वेलोसिटी और एक्सेलेरेशन की वैल्यू जीरो हो गई। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर अगर हम लोग देखेंगे तो यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ पर तो वेलोसिटी होगा कि नहीं होगा, तो यहाँ पर स्लोप देखेंगे, यहाँ पर वेलोसिटी की वैल्यू जीरो होगी कि नहीं होगी, तो यहाँ पर वेलोसिटी और एक्सेलेरेशन जीरो नहीं होगा ना, क्योंकि यहाँ पर स्लोप देखेंगे और स्लोप कैसा है, स्लोप यहाँ पर है ग्रेटर देन 90, तो स्पीड कम हो रही है, तो यहाँ पर ये जीरो होगा, तो ये गलत हो गया। चौथा ऑप्शन देखें, average velocity for the motion between A and D. A और डी के बीच में हमको बताना है एवरेज वेलोसिटी। एवरेज वेलोसिटी जो होता है वो होता है डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट अपान टाइम।
डिस्प्लेसमेंट होता है फाइनल माइनस इनिशियल। फाइनल यहाँ पर कितना है, ये है डी, है ना, जो कि यहाँ पर जीरो है, और इनिशियल कितना है यहाँ पर ए, जो कि पॉजिटिव है, और एक्स यहाँ पर, तो ये इसका मतलब यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट निगेटिव आएगा। तो यहाँ पर पॉजिटिव दिया है तो ये जो पॉजिटिव दिया है वो क्या होना चाहिए, यहाँ पर निगेटिव आना चाहिए, ठीक है। तो क्लियर आंसर हो गया, पहला आंसर सही है, बाकी में करेक्शन देख लो। ए का ग्रेटर देन जीरो के बजाय लेस देन जीरो होना चाहिए। यहाँ पर वेलोसिटी एक्सेलेरेशन जीरो नहीं होगा, यहाँ पर वेलोसिटी जो ये एवरेज वेलोसिटी है वो निगेटिव होगा। अगला क्वेश्चन है question number 35, capacitor of 4 microfarad is connected. तो ये सर्किट हो गई हमारी भाई, आ, ये सी है और ये आर है, आर सी सर्किट हो गई। और आपको मालूम है कि अगर सर्किट में कैपेसिटर लगा होता है तो स्टेडी स्टेट की कंडीशन में कैपेसिटर में कोई भी करंट नहीं जाएगी। तो यहाँ पर करंट इस रास्ते में करंट नहीं जाएगी क्योंकि आगे कैपेसिटर लगा हुआ है, कैपेसिटर लगा हुआ है। तो इसके मतलब हुआ कि ये है 4 माइक्रोफैरड, ये है 4 माइक्रोफैरड और ये है 2 ओम, और यहाँ पर 2.5 वोल्ट की बैटरी लगी है। इंटरनल रेजिस्टेंस क्वेश्चन में 0.5 है। बताना है भाई total amount of charge, charge की वैल्यू बताना है। तो कैपेसिटर पे चार्ज हम लोग लिखते हैं Q बराबर सी वी से। C की वैल्यू मालूम है, केवल वोल्टेज की वैल्यू मालूम हो जाए। वोल्टेज की वैल्यू निकालने के लिए आप ध्यान दें, कैपेसिटर में करंट जाएगा नहीं तो करंट की वैल्यू पहले निकाल लेते हैं। करंट की वैल्यू यहाँ पर इस पास से जाएगा, नीचे वाले से। करंट की वैल्यू हो गई I बराबर B upon R net. V की वैल्यू है 2.5 और ये 2 है, इंटरनल रेजिस्टेंस 0.5 है, तो 2 प्लस 0.5, तो ये वैल्यू आ गई 1 एम्पियर। करंट की वैल्यू 1 एम्पियर आ गई, ठीक है ना। अब यहाँ पर जरा ध्यान से देखो, यहाँ पर 2 वोल्ट पे पोटेंशियल डिफरेंस निकाल लें, 2 ओम पे पोटेंशियल डिफरेंस, तो पोटेंशियल डिफरेंस इस पॉइंट और इस पॉइंट, पोटेंशियल डिफरेंस की value I into R, current की वैल्यू 1, पोटेंशियल, अ, रेजिस्टेंस की वैल्यू 2, तो 2 वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस होगा। तो ये इनके बीच का जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा बिटवीन ये दो पॉइंट के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस 2 वोल्ट है, वही पोटेंशियल डिफरेंस कैपेसिटर की ब्रांच में भी होगा, है ना, क्योंकि ये दोनों ब्रांच कैसी हैं आपस में पैरेलल। तो पोटेंशियल डिफरेंस यहाँ पर कैपेसिटर वाली ब्रांच में भी 2 वोल्ट होगा। क्योंकि ये जो रेजिस्टेंस है इसमें करंट नहीं जा रहा है, तो इस पे वोल्टेज ड्रॉप की वैल्यू 0 आएगी, तो इस पे वोल्टेज ड्रॉप की वैल्यू 0 आ गई। इसका मतलब जो 2 वोल्ट है पूरा का पूरा कैपेसिटर को मिलेगा, तो कैपेसिटर का चार्ज हो जाएगा, कैपेसिटर पे चार्ज Q बराबर सी वी, C की वैल्यू 4 है, वोल्ट की वैल्यू 2 है, 8 माइक्रोकूलम राइट आंसर होगा, करेक्ट आंसर 4 होगा, ठीक है।
क्लियर बात हो गई? ठीक है, तो पहले क्या करेंगे कि हम लोग कैपेसिटर के पैरेलल वाली ब्रांच का पोटेंशियल डिफरेंस निकालेंगे और पोटेंशियल डिफरेंस जो आएगा वही कैपेसिटर की ब्रांच में आएगा। रेजिस्टेंस में करंट नहीं जा रहा है, इसलिए इस वाली ब्रांच में जो रेजिस्टेंस लगा उसका पोटेंशियल ड्रॉप जीरो होगा। तो पूरा का पूरा पोटेंशियल किसको मिलेगा? पूरा का पोटेंशियल फोर यानी कैपेसिटर को मिलेगा। ठीक है भाई, क्लियर भाई? चलिए अगला करते हैं क्वेश्चन नंबर ये, तो इस आंसर हो गया यहाँ पर फोर। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, the conductivity of semiconductor, conductivity resistivity का उल्टा होता है भाई, तो बताना है कि यहाँ पर अगर conductivity of semiconductor increase with increase in temperature because conduct निकाल दें। देखें भाई कंडक्टिविटी का फार्मूला क्या होता है? कंडक्टिविटी बराबर होता है वन अपान रजिस्टिविटी। कंडक्टिविटी बराबर क्या होता है? वन अपान रजिस्टिविटी। फार्मूला होता है N E square tau by M. ध्यान से देख लो भाई, क्लियर है भाई? N E square tau by M. तो रज-, यहाँ पर conductivity inversely proportional to resistivity formula होता है N E square tau by M. Question में पूछा किसके गया था? सेमीकंडक्टर। ध्यान से देखना भाई, सेमीकंडक्टर में अगर टेम्परेचर इंक्रीज कराएँगे तो सेमीकंडक्टर और इंसुलेटर, एनसीईआरटी में दोनों लिखा हुआ है, सेमीकंडक्टर और इंसुलेटर दोनों के लिए ये बात सही है कि अगर हम लोग टेम्परेचर इंक्रीज कराएँगे तो एन का वैल्यू क्या होगा? बढ़ेगा। टेम्परेचर इंक्रीज कराने में, टेम्परेचर इंक्रीज करने से एन का वैल्यू नंबर यानी कि charge density, number of charge per unit volume, इसको बोलते हैं एन, इसका वैल्यू बढ़ेगा। किसके लिए? सेमीकंडक्टर और इंसुलेटर में टेम्परेचर बढ़ाने से एन का वैल्यू बढ़ता है और टाउ यानी कि टाइम कांस्टेंट या रिलैक्सेशन टाइम, टेम्परेचर बढ़ाने से स्पीड, बताओ भाई स्पीड की वैल्यू क्या होती है? स्पीड की वैल्यू बढ़ती है, इलेक्ट्रॉन की स्पीड बढ़ती है, स्पीड बढ़ने से कोलिजन जल्दी जल्दी होगा, कोलिजन जल्दी जल्दी होने से टाइम का वैल्यू कम लगेगा।
तो टेम्परेचर बढ़ाने से इलेक्ट्रॉन की स्पीड बढ़ती है, स्पीड बढ़ने से टाइम जो लगता है कोलिजन के बीच का वो कम हो जाएगा, टाइम की वैल्यू यहाँ पर कम हो जाएगी, ठीक है ना। तो यहाँ पर बताना है कि यहाँ पर आंसर कौन सा सही है। तो number density of free current carrier increases, ये बात सही है, ये बात सही है, नंबर डेंसिटी की वैल्यू बढ़ेगी, लेकिन ये करेक्ट आंसर नहीं है। क्यों होता है ये बताना है। Relaxation time increases, relaxation time increase नहीं होगा, डिक्रीज होगा, डिक्रीजेज होना चाहिए। Both number density of carrier and relaxation time increases, ये क्या है, ये गलत होगा, बढ़ेगा नहीं दोनों, ठीक है ना। तो चौथा ऑप्शन देखते हैं, number density of current carrier increases, बिल्कुल सही। रिलैक्सेशन टाइम डिक्रीजेज, बिल्कुल सही है। But effect of decrease in relaxation time is much less than increase in temperature number density, चौथा आंसर करेक्ट होगा। तो इस फार्मूले में वैल्यू रख देना भाई, इस फार्मूले में वैल्यू रख देना। अगर यहाँ पर सेमीकंडक्टर ना होता और ये मेटल होता, यानी कंडक्टर होता, तो मेटल का जो यहाँ पर एन होता वो टेम्परेचर बढ़ाने से चेंज नहीं होता। ध्यान से सुनना, मेटल अगर ये क्वेश्चन में मेटल होता तो मेटल का नंबर डेंसिटी टेम्परेचर बढ़ाने से चेंज नहीं होता, लगभग कांस्टेंट होता है। तो ये बात याद रखना, एनसीईआरटी में दे रखा है ये पॉइंट कि अगर मेटल होगा तो मेटल में केवल टाउ देखा जाएगा, मेटल में क्या देखा जाएगा, टाइम कांस्टेंट, जबकि सेमीकंडक्टर और इंसुलेटर में एन और टाउ दोनों देखा जाता है, एन और टाउ दोनों देखा जाता है और वहां से आंसर लिखा जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन नंबर है 37, which of the following physical quantity is dimensionless. Dimensionless का मतलब हुआ जिसकी dimension M zero, L zero, T zero. Strain को बोलते हैं change in length upon length, तो ऊपर लेंथ नीचे लेंथ, इसका डायमेंशन जीरो होगा, मतलब इसका डायमेंशन क्या होगा, डायमेंशनलेस क्वांटिटी। स्पेसिफिक ग्रेविटी बताओ, ऊपर डेंसिटी नीचे density, density in air upon density, क्या लिखते हैं, डेंसिटी ऑफ वाटर, मतलब रिलेटिव में लेते हैं डेंसिटी। तो यहाँ पर डेंसिटी ऊपर भी होता है नीचे भी होता है, तो इसका भी क्या हो जाएगा, डायमेंशनलेस। एंगल तो डायमेंशनलेस होता है, इसका मतलब सारी डायमेंशनलेस क्वांटिटी है, सारी डायमेंशनलेस क्वांटिटी है। अच्छा, अच्छा इसमें बताओ कौन सी यूनिट लेस और डायमेंशनलेस, इसमें बताना है कौन यूनिट लेस और डायमेंशनलेस है। यूनिट लेस एंड डायमेंशनलेस कौन सी क्वांटिटी है, यूनिट लेस एंड डायमेंशनलेस। अगर क्वेश्चन होता है यूनिट लेस और डायमेंशनलेस, आंसर कौन सा होता? यूनिट लेस और डायमेंशनलेस अगर पूछा जाता है तो आंसर क्या लगाते?
यूनिटलेस भी हो और डायमेंशनलेस भी हो। स्ट्रेन, स्ट्रेन जो है यूनिटलेस डायमेंशनलेस है, बिल्कुल सही है। नहीं, स्पेसिफिक ग्रेविटी का तो होता है ना भाई, स्पेसिफिक ग्रेविटी का यूनिट होगा। चलो भाई कंफर्म कर लेना भाई, ध्यान में नहीं आ रहा स्पेसिफिक ग्रेविटी। स्ट्रेन तो कंफर्म है। एंगल की यूनिट होती है ना, एंगल की यूनिट क्या होती है? रेडियन। एंगल की यूनिट क्या होती है? रेडियन या डिग्री। ठीक है भाई, चलो अगला क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर 38। Root mean square velocity of gas molecule. देखो भाई रूट मीन स्क्वायर गैस में हम लोग क्या लिखते हैं? R M S equal to under root three R T by M. अब क्वेश्चन में क्या बोला गया कि अगर हम लोग एटॉमिक वेट को डबल कर दें, एटॉमिक वेट का मतलब इसको डबल कर दिया, इसको टू एम कर दिया और टेम्परेचर को आधा कर दिया, इसको क्या कर दिया? टी बाई टू। तो बताओ बी आर एम एस की वैल्यू क्या हो जाएगी? तो ये डैश करेंगे, बताओ भाई टाइम की जगह ये टेम्परेचर टी बाई टू, ये तो नीचे क्या आ जाएगा? Three R T by four M, मतलब कितना आ गया? Under root three R T by M, और ये वैल्यू क्या हो जाएगा? वन बाई टू, यानी आधा हो गया, पहले का आधा हो गया। स्पेसिफिक ग्रेविटी का डायमेंशन एक्सेलेरेशन के बराबर होता है। चलो अभी ध्यान में नहीं आ रहा भाई स्पेसिफिक ग्रेविटी का डायमेंशन। तो ये हो गया three R T by M और ये वैल्यू वन बाई टू हो गई, मतलब कि जो बी आर एम एस की वैल्यू आएगी वो बी बाई टू हो गई। कितनी हो गई? आधी हो गई। तो यहाँ पर पहले कितना था? 300, और 300 का आधा कितना हो गया? 150। तो 150 is the right answer, answer number second होगा। तो 38 का आंसर जो होगा वो क्या होगा? सेकंड हो जाएगा। बताओ भाई क्लियर है? क्लियर हो गया भाई? चलो अगला देखते हैं। अच्छा, स्पेसिफिक ग्रेविटी को बोलते हैं relate density of object upon density of fluid. देखो भाई, इस पे हम लोगों ने यहाँ पर एक बात थोड़े से कंफ्यूजन हो रही थी। स्पेसिफिक ग्रेविटी जो होता है density of object upon density of fluid, ये भी जो है क्या हो जाएगा? डायमेंशनलेस हो जाएगा। यूनिटलेस होगा, डायमेंशनलेस होगा, यूनिटलेस भी होगा, यूनिटलेस है तो स्ट्रेन भी यूनिटलेस है, केवल एंगल इसमें यूनिटलेस नहीं होगा।
ठीक है, दोनों हाँ सही है, ये दोनों यूनिटलेस डायमेंशनलेस है, एंगल नहीं होगा, थोड़ा कंफ्यूजन हो गया था भाई। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर 39। A ball rolls off top of a staircase with a horizontal velocity u if the steps are h meter high and b meter wide. यहाँ पर स्टेयर केस है, मतलब मान लेते हैं ये सीढ़ी है और जो सीढ़ी है उसकी क्वेश्चन में दे रखी है हाइट और विड्थ, तो यहाँ पर हाइट और विड्थ दे रखी है। मान लेते हैं यहाँ पर एक स्टेयर केस की हाइट है एच और इतने कितने स्टेयर है इसमें मान लेते हैं एन, तो टोटल हाइट हो गई एन एच, टोटल हाइट हो गई एन एच, ये ठीक है ना। इसकी एक विड्थ है यहाँ पर क्वेश्चन में, इसको ऐसे बनाएँगे, थोड़ा गड़बड़ हो गया, यहाँ पर स्टेयर केस बनाएँगे, ठीक है ना। यहाँ से एक बॉल को गिरना है और ये आके यहाँ पे गिरे, तो बताना है क्वेश्चन में कि बॉल जब यहाँ पर गिरेगा तो हमें बताना है एन का वैल्यू क्या होगा, ठीक है ना। एक स्टेप की यहाँ पर कितनी दे रखी है, विड्थ है बी और हाइट कितना है एच, तो टोटल हाइट कितना हो जाएगा एन एच, टोटल हाइट हो गया एन एच। विड्थ अगर इसको देखें तो ये हो जाएगा एन बी, ये पूरी यहाँ से यहाँ तक विड्थ क्या हो जाएगी एन बी। हम लोगों ने पढ़ा है, अ, हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल मोशन, तो हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल मोशन जैसा ही कॉन्सेप्ट लगाएँगे, बस इसमें देखो ध्यान से, इसकी हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी यू है और इसका जो रेंज है ये दूरी एन बी है। बताओ दूरी बराबर क्या लिखते हैं, दूरी बराबर स्पीड इंटू टाइम। टाइम की वैल्यू कैसे निकाला जाता है, यू, टाइम का वैल्यू होता है under root two H by G, two और एच की यहाँ पर क्या रखेंगे एन एच, तो two into N H upon और यहाँ पर क्या लिखोगे टाइम बराबर under root two H by G, तो इसको यहाँ पर जी रख देंगे। ये वैल्यू किसके बराबर आ गई एन बी के बराबर। चलो दोनों तरफ स्क्वायर कर दें तो एन स्क्वायर बी स्क्वायर बराबर हो गया U square into two N H by G. एक एन से एक एन कैंसिल हो गया, क्वेश्चन में एन का वैल्यू निकालना था तो एन बराबर आ गया two U square H upon G B square, तो ये एन का वैल्यू आ गया। चेक कर लेते हैं कौन सा आंसर है, two H U square by G B square, तीसरा आंसर इसका सही होगा, थर्ड ऑप्शन करेक्ट होगा। हाँ भाई, मस्ती जी ने बिल्कुल सही बोला था कि स्पेसिफिक ग्रेविटी और स्ट्रेन दोनों का यूनिट और डायमेंशन लेस क्वांटिटी है, बिल्कुल सही है भाई, थैंक यू भाई। चलिए भाई आंसर करते हैं क्वेश्चन नंबर 40 का। Two sphere A and B are made of same material and have same radius. Sphere A is hollow and sphere B is solid. Both the sphere are heated to the same temperature. Which of the following is correct? A expand more, expansion किसमें ज्यादा होगा?
एक्सपेंशन किसमें ज्यादा होगा? दोनों स्फीयर, दोनों स्फीयर का मटेरियल सेम है और दोनों स्फीयर का रेडियस सेम हो, तो बताओ भाई एक्सपेंशन किसमें ज्यादा होगा? तो इसमें वॉल्यूम एक्सपेंशन अगर हम लोग देखें तो V equal to V naught one plus gamma delta theta होगा। क्वेश्चन में सब कुछ सेम है तो एक्सपेंशन की वैल्यू दोनों में क्या आएगी? सेम आएगी, यानी कि दोनों स्फीयर का जो एक्सपेंशन होगा वो सेम होगा। ठीक है भाई। अच्छा बताओ इन दोनों क्वेश्चन में अगर क्वेश्चन में पूछा जाता दोनों का सब कुछ सेम है, बताना है किसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज्यादा होगा। अगर क्वेश्चन में मोमेंट ऑफ इनर्शिया पूछा जाता तो ए और बी में किसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज्यादा होता है? कमेंट करके बताओ भाई। अगर इस क्वेश्चन में मोमेंट ऑफ इनर्शिया पूछा जाता, एक सॉलिड है एक हालो है, दोनों का रेडियस सेम है, जल्दी से एक कमेंट करो भाई। ठीक है, हालो का बिल्कुल सही। अगर मोमेंट ऑफ इनर्शिया पूछा जाए तो हालो का ज्यादा होता है। यहाँ पर एक्सपेंशन पूछा गया है और एक्सपेंशन का मतलब है वॉल्यूम एक्सपेंशन, क्योंकि ये बॉडी कैसी है, थ्री डायमेंशन, ये स्फीयर है, स्फीयर मतलब three dimension body, volume expansion होगा भाई। वॉल्यूम एक्सपेंशन है तो V equal to V naught one plus gamma delta theta, temperature difference और इसका रेडियस और इसका सब कुछ सेम है, इसका मतलब दोनों का जो एक्सपेंशन होगा वो भी सेम होगा। ठीक है, क्लियर है भाई। चलिए अगला क्वेश्चन है question number 41, circuit given below is equivalent to. चलो कमेंट करके बताओ भाई इसका आंसर क्या है। तो कोई ये नैंड गेट है और नैंड गेट का दोनों यहाँ पर इनपुट जोड़ दिया गया है, तो ये नैंड ना होके नॉट गेट हो गया, नॉट गेट हो गया और एक नॉट और लगा है तो नॉट और नॉट एक दूसरे को कैंसिल कर जाएँगे, केवल क्या बचेगा, नॉर। आंसर क्या हो जाएगा, नॉर गेट होगा। चलो इसका हम लोग बाइनोमियल से करें, बाइनोमियल से करें। अगर इसका इनपुट ए हो और ये बी हो तो यहाँ पर जो आउटपुट आएगा वो आएगा हमारा A plus B bar, A plus B bar आएगा, ठीक है ना। चलो इसके बाद देखें ये हमारा कैसा कौन सा गेट हो गया, ये नॉट हो गया, ये गेट हमारा नॉट हो गया, नैंड नहीं है। नैंड के दोनों एंड को अगर आपस में जोड़ दें तो नॉट हो जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर, यहाँ पर ये लग गया नॉट है, तो बताओ यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसका यहाँ पर जो आएगा वो ए प्लस बी और दो बार यहाँ पर लग गया, और कोई वैल्यू अगर दो बार हो गई तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, ये हो गया हमारा ए प्लस बी, और नॉट करेंगे तो ये वैल्यू आ जाएगा यहाँ पर ए प्लस बी बार। तो ए प्लस बी बार किसको, कौन, ए प्लस बी बार क्या होता है, ये होता है नॉर गेट, तो नॉर गेट बन जाएगा।
ठीक है, तो ये नैंड गेट नॉट हो गया, ये नॉट है, एक दूसरे को कैंसिल करेंगे तो बचेगा नार। चलो अगला क्वेश्चन है, a boy has two spare light bulb in his dryer, one is a mark 240 100 watt and other is a mark 240 60। तो यहाँ पर रेटिंग वोल्टेज और पावर दिया है। चलो यहाँ पर देखो क्या लिखेंगे, he tries to decide which of the following assertion is correct. चलो पहला जिसका वैल्यू दिया है 240 वोल्ट और 100 वाट, 240 वोल्ट और 100 वाट है, ठीक है ना। तो यहाँ पर इसका रेजिस्टेंस क्या होगा, रेजिस्टेंस इक्वल टू होता है B square by P, B square by P लगाएंगे। दूसरा बल्ब का जो दिया है वो कितना है, 240, 240 60 वाट। देखो भाई दोनों का वोल्टेज सेम है, वोल्टेज सेम है तो वोल्टेज तो हटा दो, जिस तो R inversely proportional to one upon P, जिसका पावर ज़्यादा उसका रेजिस्टेंस कम, यानी 100 वाट का जो रेजिस्टेंस होगा वो कम होगा और 60 वाट का रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा। 60 वाट का रेजिस्टेंस क्या होगा, क्योंकि उसका पावर कम है, रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा, तो 60 वाट का बल्ब में रेजिस्टेंस की वैल्यू ज़्यादा होगा। अब बताना है क्वेश्चन में कि कौन सा बल्ब ज़्यादा रोशनी देगा या कम रोशनी देगा। अच्छा, जिसमें रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा उसमें करंट कम जाएगी, जिसमें रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा उसमें करंट की वैल्यू कम जाएगी, और जिसमें, अ, रेजिस्टेंस कम होगा उसमें करंट की वैल्यू ज़्यादा जाएगी, ठीक है ना। तो इसका मतलब है कि जो 60 वाला बल्ब है, 60 वाट का, उसमें करंट कम जाएगी, तो इसलिए उसमें रोशनी या ब्राइटनेस या हीट लॉस जो है वो क्या होगा, ये पावर इसमें कम आएगा आई स्क्वायर आर से, ठीक है ना। तो ये वैल्यू क्या हो जाएगी, ये इसमें पावर की वैल्यू कम होगी। आंसर होगा पहला, पहला आंसर करेक्ट होगा। क्लियर बात, बोलो भाई, समझ में आ गया? आंसर पहला है भाई, इसका आंसर करेक्ट हुआ है, पहला आंसर सही है। 60 वाट लाइट का मोर रेजिस्टेंस होगा और वो लेस ब्राइटली बर्न करेगा। 60 वाट का साठ वाट का रेजिस्टेंस ज्यादा है ना, साठ वाट का रेजिस्टेंस ज्यादा है तो बताओ भाई पावर क्या होगा, कम होगा। अरे भाई सीरीज पैरेलल नहीं दिया है क्वेश्चन में, सीरीज पैरेलल नहीं दिया है तो हम लोग फार्मूला क्या लगाएंगे, power equal to B square by R. अब ये क्वेश्चन में नहीं दिया ना, बी स्क्वायर बाई आर लगाएंगे, क्यों? जब क्वेश्चन में कुछ नहीं दिया है तो इसी को यूज करते हैं हम लोग, पी बराबर बी स्क्वायर बाई आर। अगर क्वेश्चन में सीरीज पैरेलल नहीं दिया है तो इसी फार्मूले से लगाना, बी स्क्वायर बाई आर, ठीक है ना। रेजिस्टेंस किसका कम है, रेजिस्टेंस आर का ज्यादा है, सिक्सटी वाट का रेजिस्टेंस ज्यादा तो उसका पावर कम आएगा। ध्यान रखना भाई, अगर क्वेश्चन में सीरीज पैरेलल नहीं दिया है तो आप ये वाले फार्मूले से ही पावर निकालेंगे। घर की सप्लाई ठीक है भाई, घर में तो पैरेलल कनेक्शन होता ही है। चलो अगला क्वेश्चन है forty three, two point charge plus का फोर माइक्रोकुलम एंड ये एक मान लेते हैं प्लस का फोर माइक्रोकुलम है और दूसरा माइनस सिक्स माइक्रोकुलम है, इनके बीच की दूरी ट्वेंटी सेंटीमीटर है। क्वेश्चन में बोला गया है at what point on the line joining the two charges from plus four microcoulomb the electric potential zero. तो बताते हैं यहाँ पर प्लस फोर माइक्रोकुलम से कहाँ पर इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की वैल्यू जीरो होगा। मान लेते हैं ये दूरी हमने एक्स ले ली, दूरी हमने क्या ले ली, एक्स दूरी ले ली फोर माइक्रोकुलम से। यहाँ पोटेंशियल की वैल्यू जीरो है, तो यहाँ पर पोटेंशियल की वैल्यू जीरो करने के लिए इसका पोटेंशियल यहाँ पे लिखो और इसका पोटेंशियल यहाँ पे लिखो। चलो देखो ध्यान से, इसका पोटेंशियल के लिए क्या लिखेंगे, one upon four pi epsilon naught four by x, ठीक है। इसका पोटेंशियल क्या होगा, minus one upon four pi epsilon naught six by, और ये दूरी कितना हो जाएगा ट्वेंटी माइनस एक्स, और इक्वल टू कितना होना चाहिए, इक्वल टू जीरो हो जाए। हमने यहाँ पर पोटेंशियल की वैल्यू लिख रहे हैं इस वाले पॉइंट पे पोटेंशियल की वैल्यू, तो एक तो प्लस फोर के कारण पोटेंशियल लिखेंगे और एक माइनस के कारण। प्लस फोर के कारण पॉजिटिव आएगा, माइनस के कारण निगेटिव आएगा, दोनों इक्वल टू जीरो के बराबर करेंगे। वैल्यू क्या आ जाएगी, four by x equal to six by twenty minus x. Two से काट दें तो ये टू, ये थ्री, तो आंसर आ गया three x equal to forty minus two x, तो फाइव एक्स इक्वल टू फोर्टी, तो एक्स इक्वल टू एट, तो आंसर आ जाएगा एट सेंटीमीटर फ्रॉम फोर माइक्रोकुलम, तो एट यहाँ पर आंसर होगा। हाँ वो आंसर चेंज हो गया भाई, फोर्टी टू में जो आंसर डी है उसकी जगह आंसर वन करेक्ट होगा।
आंसर वन होगा भाई, ठीक है ना। क्या भाई डाउट क्या हो गया बताओ भाई, मस्ती क्या, क्या दिक्कत है, किस क्वेश्चन में दिक्कत आ रही है, जल्दी कमेंट करो भाई, किस क्वेश्चन में दिक्कत है। क्वेश्चन वो करेक्शन हो गया, वो आंसर पहला सही होगा। फोर्टी क्वेश्चन नंबर जल्दी से बताओ भाई, फोर्टी में क्या दिक्कत है, फोर्टी में क्या दिक्कत है बताओ, कमेंट करो। टू स्फीयर है, सेम मटेरियल का बना हुआ है, सेम रेडियस का है, दिक्कत कहाँ पर है जल्दी से बताओ। अरे भाई दोनों का मटेरियल सेम है, दोनों स्फीयर है, एक सॉलिड है एक हालो है, अंतर क्या आया जल्दी से कमेंट करो। अरे भाई मटेरियल पे डिपेंड करता है, यहाँ पर वॉल्यूम है, तो आंसर क्या होगा बताओ, दोनों का सब कुछ सेम है। अरे भाई थ्री डी बॉडी है ये, एक फुटबॉल को ले लो, एक, एक बॉल क्रिकेट की बॉल ले लो, दोनों में वॉल्यूम होता है। ये थ्री डायमेंशन बॉडी होती है, स्फीयर थ्री डायमेंशन बॉडी है भाई, बात समझ में आ रहा है। दोनों में वॉल्यूम होता है, दोनों में वॉल्यूम होता है। अरे भाई रेडियस दोनों का सेम है, दोनों का रेडियस भी तो सेम है, दोनों का रेडियस भी सेम है, मटेरियल भी सेम है, दोनों स्फीयर है, दिक्कत क्या आ रही है, सब कुछ सेम है तो एक्सपेंशन भी सेम होगा। आंसर सही है, एक्सपेंशन दोनों में सेम आएगा। मटेरियल अलग अलग होता है तो एक्सपेंशन अलग अलग आता। चलो अगला क्वेश्चन करते हैं, question number forty four. Equiconvex lens of refractive index 1.5 has power 4D in air, its power in water. Power निकालने के लिए आप किसका यूज करें, फोकल लेंथ का। फोकल लेंथ का formula one upon F equal to mu minus one, one upon R one minus one upon R two लिखते हैं, ठीक है ना, ये फार्मूला होता है, ठीक है ना। अगर इक्वी कॉन्वेक्स लेंस है, फोकल लेंथ को हम लोग डायरेक्ट यूज कर सकते हैं ऐसे, F equal to R upon two mu minus one, ठीक है ना। अगर इक्वी कॉन्वेक्स लेंस है तो इसको हम लोग डायरेक्ट यूज करेंगे। अब चलो ध्यान से, अगर हम लोग म्यू का वैल्यू 1.5 हो, म्यू का वैल्यू 1.5 हो और अगर इस लेंस को वाटर में डालेंगे तो फोकल लेंथ 4 गुना हो जाएगी। फोकल लेंथ कितनी हो जाएगी, 4 टाइम्स हो जाएगी पहले की। जब भी कभी म्यू का वैल्यू 1.5 दिया हो, इक्वी कॉन्वेक्स लेंस हो, वाटर में डालेंगे तो वाटर में फोकल लेंथ 4 गुना हो जाती है। वाटर में फोकल लेंथ कितनी होती है, 4 गुना। तो पावर निकालना है क्वेश्चन में, तो अगर फोकल लेंथ 4 गुना हो गई तो इसका मतलब पावर अगर हम लोग चेक करें तो पावर क्या हो जाएगा, तो वन अप पी एफ बराबर क्या लिखोगे, वन अपान पी।
बराबर क्या लिखोगे, four by one upon P. तो यहाँ पर बताओ भाई पी डैश निकालना था तो पी डैश बराबर हो जाएगा P by four, power one fourth कम हो जाएगा। पहले पावर कितना था, पावर था फोर डी, तो पावर था फोर अपान फोर, तो आंसर आ जाएगा वन डी। करेक्ट आंसर होगा वन, पहला आंसर होगा, ठीक है ना। क्लियर बात। कैसे निकालेंगे अगर फार्मूले पे देखें तो अगर हम लोग किसी लेंस को, किसी लेंस को वाटर में डाल दें तो फोकल लेंथ इन वाटर बराबर या focal length in water upon focal length in air बराबर फार्मूला लिखते हैं A mu G minus one upon A mu G upon A mu W minus one. इस फार्मूले में वैल्यू रख लो, फोकल लेंथ इन वाटर समझ में आ जाएगा, ठीक है ना। ए म्यू जी का वैल्यू 1.5 रखेंगे और ए म्यू डब्ल्यू का फोर बाई थ्री रखेंगे। यहाँ से वैल्यू निकालोगे तो फोकल लेंथ इन वाटर बराबर होगा 4 times focal length in air, ठीक है। ये तभी लगेगा जब क्वेश्चन में जी ये वाला वैल्यू 1.5 हो और जो वाटर है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स फोर बाई थ्री हो, तभी ये फोकल लेंथ वाटर में 4 गुना आती है। चलो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 45। Magnifying power of microscope increase if the length increase. Magnifying, uh, microscope का जो मैग्नीफाइंग पावर होता है उसको हम लोग पढ़ते हैं D by F, D by F होता है, ठीक है ना। तो अगर फोकल लेंथ यहाँ पर बढ़ाएँगे तो मैग्नीफिकेशन कम होगा, तो यहाँ पर इनवर्स का रिलेशन है, तो इसका मतलब ये वाला ऑप्शन गलत है, स्टेटमेंट फॉल्स है, स्टेटमेंट फॉल्स है ना। दूसरा, magnifying power of compound microscope is equal to product of linear magnification of objective lens and eye piece lens, तो ये तो सही है। कंपाउंड माइक्रोस्कोप में जो मैग्निफिकेशन होता है वो होता है हमारा एल अपान एफ ओ और डी अपान एफ ई, ये फार्मूला होता है, ठीक है ना। एल अपान एफ ओ को हम लोग लिखते हैं एम ओ और डी अपान एफ ई को लिखते हैं एम ई। तो मैग्निफिकेशन कंपाउंड माइक्रोस्कोप में होता है एम ओ इंटू एम ई। तो यही बोला गया है the magnifying power of compound microscope is equal to product of linear magnification of objective यानी एम ओ एंड आई पीस यानी एम ई, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन में होता है। क्लियर है भाई? तो आंसर इसका मतलब रीजन सही है, रीजन करेक्ट है, लेकिन ये फॉल्स है। Assertion is incorrect, reason is a correct. चौथा आंसर करेक्ट होगा।
बी होगा। असर्शन इज करेक्ट। कहा भाई असर्शन नहीं सही है, असर्शन गलत है। Magnifying power inversely proportional to focal length है, तो अगर फोकल लेंथ बढ़ाएँगे तो मैग्नीफाइंग कम होना चाहिए। बताओ भाई आनंद क्या होगा आंसर नंबर बी। जल्दी से कमेंट करो किसमें दिक्कत है। आनंद बोलो जल्दी से किस क्वेश्चन में दिक्कत आई। इसमें देखो magnifying power of microscope, microscope का मैग्नीफिकेशन डी बाई एफ होता है, डी बाई एफ होता है। क्वेश्चन में बोला गया है कि लेंथ इंक्रीज करने से, फोकल लेंथ इंक्रीज करने से मैग्नीफिकेशन, तो फोकल लेंथ अगर इंक्रीज करेंगे मैग्नीफिकेशन डिक्रीज होगा, इंक्रीज नहीं होगा, डिक्रीज होना चाहिए। अरे भाई कंपाउंड, ये, ये वाला मैग्नीफाइंग पावर माइक्रोस्कोप का है और दूसरा वाला कंपाउंड माइक्रोस्कोप का है, और कंपाउंड माइक्रोस्कोप में m बराबर होता है L upon F O D upon F E, यानी M O into M E, inversely proportional to focal length होता है, याद रखना। चलो आंसर सही है। Question number 46, a bubble of air 2 millimetre in diameter rises in a liquid of viscosity. Question में दे रखा है terminal velocity of the bubble, तो टर्मिनल वेलोसिटी की वैल्यू याद है आपको? टर्मिनल वेलोसिटी इक्वल टू होता है टू बाई नाइन ईटा, ठीक है ना। और यहाँ पर क्या लिखेंगे, R square density of liquid, density of liquid minus density of body into G. इस फार्मूले में वैल्यू पुट करते हैं। 2 रेडियस की वैल्यू क्वेश्चन में गिवन है, 2 मिलीमीटर का यहाँ पर डायामीटर है, तो रेडियस हो गई 1 मिलीमीटर, 1 का स्क्वायर 1 और मिलीमीटर में 10 की पावर माइनस थ्री स्क्वायर करेंगे माइनस सिक्स, ठीक। चलो डेंसिटी ऑफ लिक्विड दे रखा है आ, 1350, तो 1350 minus density of body 1.225 into G, G की वैल्यू 10 डिवाइडेड बाई 9 इंटू ईटा विस्कोसिटी, विस्कोसिटी की वैल्यू 0.075, 0.075 ये वैल्यू आएगी भाई। अब ये कैलकुलेट करना होगा, तो भाई इसका आंसर डायरेक्ट देख लो, कैलकुलेशन कर लेना, आंसर सही आ रहा है, पहला आंसर आ रहा है ना। तो ये फार्मूला हमारा टर्मिनल वेलोसिटी का इस वैल्यू में पुट करेंगे, आंसर पहला आ जाएगा, ठीक। चलो अगला क्वेश्चन करते हैं, question number 47। The sensitivity, uh, sensitivity of moving coil galvanometer is increased by placing a suitable magnetic material as a core inside the coil. बताओ ये सही है गलत है भाई?
ये सही है। सेंसिटिविटी मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर की अगर कोई मैग्नेटिक मटेरियल डालते हैं तो उसका क्या बढ़ जाता है, मैग्नेटिक मटेरियल डालने से डिफ्लेक्शन बढ़ जाएगा और जितना ज़्यादा डिफ्लेक्शन होगा उतना ज़्यादा सेंसिटिविटी होगी और करंट सेंसिटिविटी या voltage sensitivity deflection per unit current होता है। तो डिफ्लेक्शन बढ़ जाएगा क्योंकि उसमें मैग्नेटिक मटेरियल डालेंगे और मैग्नेटिक मटेरियल से डिफ्लेक्शन बढ़ जाता है, तो करंट सेंसिटिविटी या वोल्टेज सेंसिटिविटी बढ़ जाएगी। तो आंसर सही है, पहला तो ट्रू है। दूसरा देखते हैं, soft iron is high magnetic permeability and can not be easily magnetise. Permeability इसकी बहुत ज़्यादा होती है सॉफ्ट आयरन की, और जिसकी परमिबिलिटी ज़्यादा होगी उनको आसानी से मैग्नेटाइज और डीमैग्नेटाइज किया जा सकता है। कैन नॉट नहीं होना चाहिए, कैन होना चाहिए था, तो दूसरा गलत है। कैन नॉट नहीं, जिनका म्यू का वैल्यू ज़्यादा होता है मैग्नेटिक परमिबिलिटी, वो आसानी से मैग्नेटाइज और डीमैग्नेटाइज किया जा सकते हैं, तो ये गलत है। तो रीजन सही, असर्शन सही, रीजन गलत। तीसरा आंसर सही है। अगला क्वेश्चन करते हैं, question number seven, forty eight. Three immiscible liquid of density D one D two ये सब दे रखा है। Refractive index mu one mu two are put in a beaker, height of each liquid column is H by three. तो बताना है यहाँ पर एक डॉट है, तो यहाँ पर तीन कॉलम बना लें ऐसे। यहाँ पर एक डॉट है और इस यहाँ पर एक डॉट है ये, और इसमें अलग-अलग लिक्विड भरे गए हैं, ठीक है ना, इसमें अलग-अलग लिक्विड भरे हैं और सभी का जो हाइट है वो सेम है। सभी का हाइट क्वेश्चन में एच बाई थ्री है। ये वाला हाइट कितना है एच बाई थ्री, ये हाइट एच बाई थ्री, ये हाइट एच बाई थ्री। इसको रिफ्रेक्टिव इंडेक्स दे रखा है क्वेश्चन में। चलो सभी का रिफ्रेक्टिव इंडेक्स, एक का mu one, mu two, mu three. Question में एपरेंट डेप्थ की वैल्यू बताना है, तो बताओ भाई एपरेंट डेप्थ कैसे निकालते हैं। एपरेंट डेप्थ का formula apparent depth equal to, अब देखो रेयर मीडियम से अगर हम लोग डेंसर में देखते हैं तो एपरेंट डेप्थ ऊपर आ, मतलब डेप्थ जो होगा वो ऊपर दिखाई पड़ेगा, तो ये जो पॉइंट है ये ऊपर दिखाई पड़ेगा, इसी को एपरेंट डेप्थ बोलेंगे। तो एपरेंट डेप्थ बराबर होता है real upon mu, D real upon mu, ठीक है ना। रियल दूरी कितनी है H by three, H by three, तो ये पूरी दूरी कितनी हो जाएगी, नहीं एक के लिए क्या हो जाएगा एच बाई थ्री, ठीक है। और म्यू यहाँ पर क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे, तो one upon mu one plus one upon mu two plus one upon mu three, तो H by three one upon mu one plus one upon mu three, तो आंसर इसका पहला होगा, पहला आंसर सही हो जाएगा, ठीक है ना।
चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं, question number 49। Proton has a kinetic energy K equal to 100 electron volt which is equal to photon. एक प्रोटॉन है एक फोटॉन है। चलो भाई प्रोटॉन के लिए अगर एनर्जी की बात की जाए, प्रोटॉन की एनर्जी के फार, अ, लिखे और वेवलेंथ क्वेश्चन में दिया है कितना, प्रोटॉन का वेवलेंथ है लैम्डा वन, तो आप लोगों ने पढ़ा है लैम्डा बराबर होता है एच अपान पी, और पी को हम लोग क्या लिख सकते हैं, एच अपान यहाँ पर मोमेंटम, मोमेंटम को काइनेटिक एनर्जी में लिखें तो under root two M kinetic energy. तो ये आ गया हमारा प्रोटॉन की, यहाँ पर प्रोटॉन की क्या आ गई, वेवलेंथ आ गई, ठीक है ना। अब जरा ध्यान से देखो, यहाँ पर फोटॉन है तो फोटॉन के लिए यहाँ पर एनर्जी और वेवलेंथ में रिलेशन होता है, एनर्जी इक्वल टू होता है एच सी बाई लैम्डा, ठीक है ना, तो इसको लैम्डा टू बोल रहे हैं, तो लैम्डा टू बराबर हो गया, लैम्डा टू बराबर एच सी अपान, अब देखो दोनों की एनर्जी सेम है, दोनों की एनर्जी सेम है तो इसको के लिख दें, क्या लिख देंगे, इसको के लिख दिया। प्रोटॉन की एनर्जी और फोटॉन की एनर्जी सेम है। क्वेश्चन में बताना है ratio lambda two by lambda one, तो यहाँ पर lambda two by lambda one करके देख लेते हैं, lambda two by lambda one, तो lambda two upon lambda one, lambda two हो गया फोटॉन और लैम्डा वन हो गया प्रोटॉन, ये हो गया एच सी बाई के अपान, यहाँ पर क्या लिखोगे, H upon under root two M K, H से एच कैंसिल हो जाएगा, ये ऊपर चला जाएगा, तो root two M K into C divided by K, ठीक है ना। अगर इसको ध्यान से देखें तो ये वैल्यू हो जाएगा one upon under root K. Proportionality में पूछा है तो प्रोपोर्शनलिटी में वन बाई रूट के हो जाएगा, तो lambda two upon lambda one की प्रोपोर्शनलिटी एनर्जी के टर्म में वन अपान रूट के, और इसी को लिख सकते हैं के का power minus one by two. Correct answer होगा चौथा। तो आप जरूर ध्यान देना यहाँ पर। अरे व्हाइट कलर, व्हाइट जो होता है वो होता है मोनोक्रोमैटिक लाइट, और मोनोक्रोमैटिक के लिए यहाँ पर होता है क्या, मोनोक्रोमैटिक के लिए इंटरफेरेंस होगा, दो डिफरेंट कलर के लिए वहां पर इंटरफेरेंस नहीं होगा। चलो भाई, आ, मिनाटी बासु ने लिखा है, देखो शॉर्ट ट्रिक जो है, शॉर्ट ट्रिक तो बताया जाएगा चैप्टर जो है किसी, जब, आ, शॉर्ट ट्रिक का क्लास लगेगा आप लोग कमेंट करना, तो शॉर्ट ट्रिक का क्लास लगेगा, हर चैप्टर का शॉर्ट ट्रिक होगा, ठीक है ना। तो उसमें हर चैप्टर में मेन मेन जो पॉइंट होते हैं जहां आपको ध्यान रखना है, क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है आसान से ट्रिक से, तो उसके ट्रिक बताएंगे। और 11 तारीख को हम लोग का एलेवेंथ का, 11 मार्च को एलेवेंथ का हम लोगों का रैपिड फायर है, पूरे एलेवेंथ मार्च को रैपिड फायर है, अ, एलेवेंथ एनसीईआरटी का।
इलेवेंथ एनसीईआरटी का रैपिड फायर है, ठीक है ना। तो उसमें, उसमें हम आपको, हमारा जो पार्ट है उसमें आपको हम कराएँगे रोटेशन मोशन, रोटेशनल मोशन, और उसमें सारे ट्रिक आपको हम बताएँगे। रोटेशनल मोशन के सारे ट्रिक बताएँगे, ठीक है ना। रोटेशनल मोशन बताएँगे, कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम बताएँगे, सर्कुलर मोशन के बताएँगे। तो ये सारे चैप्टर हम कवर करेंगे उसमें। और उस दिन जो है पूरा इलेवेंथ का एनसीईआरटी का रैपिड फायर होगा, तो जरूर अटेंड करना भाई। हाँ, तो 42 का आंसर ए है, 42 का आंसर ए है भाई, सभी लोग आंसर सही कर लेना। आंसर 42 में ए होगा। अरे भाई मोनोक्रोमेटिक लाइट सेवन कलर को मिला के बोला जाता है, ठीक है ना। तो जब मोनोक्रोमेटिक लाइट बोल रहे हैं तो वहाँ पर इंटरफेरेंस होता है। ये दो डिफरेंट वेवलेंथ की, मोनोक्रोमेटिक की वेवलेंथ हम लोग एक लेते हैं वहाँ पर, लेकिन जब रेड कलर या ब्लू कलर लेंगे तो वेवलेंथ अलग-अलग हो जाएगी, और वेवलेंथ अलग-अलग होने के कारण वहाँ पर इंटरफेरेंस नहीं होगा। मोनोक्रोमेटिक की वेवलेंथ हम लोग एक ही मानते हैं। क्लियर है भाई? चलो जल्दी से 49 का आंसर हो गया। 50 चेक कर लेते हैं। Wire P Q R is bent as shown in the figure. Magnetic field question में दे रखा है, ये मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन है, यानी आई डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड है, और इसमें करंट की डायरेक्शन मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में है, और इसमें करंट की डायरेक्शन ऊपर है। बताना है क्वेश्चन में पी क्यू और क्यू आर में हमको बताना है फोर्स का डायरेक्शन क्या होगा या वैल्यू। फोर्स बराबर क्या होता है भाई? फोर्स बराबर होता है I B L sine theta, ठीक है ना। तो यहाँ पर डायरेक्शन किसके बीच में होता है? बी और आई एल, यानी कि करंट एलिमेंट, करंट एलिमेंट और मैग्नेटिक फील्ड के बीच का डायरेक्शन। पहले वाले फिगर में पी क्यू में करंट और मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन सेम है, साइन जीरो रखेंगे, साइन जीरो का वैल्यू आंसर में क्या आ जाएगा? जीरो। तो इस पार्ट के लिए वैल्यू जीरो आएगा फोर्स का। दूसरा वाला देखो, यहाँ पर जो मैग्नेटिक फील्ड इसके परपेंडिकुलर है तो आई बी एल साइन 90 रखेंगे तो इसके लिए हो जाएगा आई बी एल। तो एक आंसर जीरो आएगा, एक आई बी एल आएगा, तो आंसर हो जाएगा जीरो आई बी एल। तो आंसर नंबर थर्ड सही होगा। बताओ भाई किसमें दिक्कत आई है, जल्दी से बताओ भाई कौन सा, जल्दी से कमेंट करो। क्वेश्चन नंबर 40, अरे भाई क्वेश्चन नंबर 40 करा चुके हैं, कितनी बार वही क्वेश्चन करोगे? 40, चलो देखते हैं कौन सा था।
बताओ भाई 40 में क्या दिक्कत आई? जल्दी कमेंट करो भाई 40 में। 40 आंसर में, क्वेश्चन नंबर 40 में दोनों स्फीयर का मटेरियल सेम है, दोनों का रेडियस सेम है और दोनों को सेम टेम्परेचर तक हीट करेंगे तो दोनों सेम एक्सपेंड होंगे। बताओ भाई। ठीक है, तो ये आंसर सी ही होगा, थर्ड ऑप्शन सही होगा। ठीक है, और कोई क्वेश्चन जल्दी से? चलो भाई, और दिक्कत नहीं है। क्वेश्चन में एक चेंज हुआ है, क्वेश्चन नंबर कौन सा चेंज हुआ है जरा देख लेंगे। क्वेश्चन नंबर हम लोग का चेंज हुआ था 42, 42 का आंसर 1 हुआ है, ये करेक्ट हुआ है, 42 का आंसर 1 है, तो आप लोग सही कर लेना। चलो भाई, थैंक यू सो मच, और फिर से मिलेंगे हम लोग अगले टेस्ट में, तब तक अच्छे से पढ़ते रहिए। Good night.